Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel. So दोस्तों, आज की ये video TCS NQT and Ninja preparation Python series से रिलेटेड है, जिसमें मैं आपको hand written PDF notes provide करने वाला हूँ। इसी के साथ साथ यहाँ पे आपके सारे कंसेप्ट क्लियर होंगे। मैं आपको सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दूं कि यहाँ पे पाइथन प्रोग्रामिंग जो सीरीज होती है वो काफ़ी हद तक उसमें जो है टॉपिक से सेम है, इसलिए ये जो मैंने video NQT Python programming series थी इसमें से बहुत कुछ पार्ट जो है वो इस वीडियो में मैं ऐड करूंगा, क्योंकि सारे टॉपिक जो है वो सेम ही है, हमें पाइथन ही पढ़ना है। ये वीडियो का टॉपिक और टाइटल भी मैं चेंज कर सकता था, पर फिर से इसे अपलोड करने का यही एक रीज़न है कि यहाँ पे कैंडिडेट्स को प्रॉब्लम आ रही है। वो ये बोल रहे हैं कि आप अलग से इस वीडियो को पोस्ट कर दीजिए, जिससे कि पाइथन सीरीज एक TCS NQT Ninja की अलग ही हो जाएगी। तो ये पार्ट वन है। पार्ट टू वीडियो में आपको जितने भी एडवांस टॉपिक है वो भी कंप्लीट हो जाएंगे, पर पार्ट वन वीडियो में हम पूरी सारी चीज़ें देखेंगे। आपको पूरा अच्छे से पता चलने वाला है कि पाइथन प्रोग्रामिंग में आप क्या पढ़ेंगे, कितने टॉपिक्स है। मैं टाइम स्टैम्प भी ऐड करने वाला हूँ, जितने टॉपिक्स है, डिक्शनरी, स्ट्रिंग, जो शुरुआत शुरुआत के टॉपिक्स है वो इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। तो आप सभी को ये वीडियो बहुत अच्छे से देखनी है। इसमें मैंने आपको जो भी समझाया बहुत अच्छे से समझिएगा। DBMS, data structure, Java, इन सभी के नोट्स भी चाहिए तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो आप बस वीडियो को जो है आप टाइम स्टैम्प के अकॉर्डिंग देख सकते हैं कि कोई भी टॉपिक, और आप मेरे हैंड रिटन नोट्स को भी प्रेफर कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं।
तो टाइम कम था, मैंने मेरी प्रिपरेशन को कैसे कंटिन्यू रखा, तो आज की इस वीडियो में सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि पाइथन के बारे में। उसी के साथ साथ मैंने यहाँ पे प्रीवियस प्रॉब्लम को सॉल्व किया था, वो भी मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगा, और एल्गोरिथम्स और डेटा स्ट्रक्चर के क्वेश्चंस थे उनको भी मैंने सॉल्व किया था, तो वो भी मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो अभी हम पाइथन को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि पाइथन का फर्स्ट कंसेप्ट क्या है। सबसे पहले पाइथन के बारे में जानते हैं कि पाइथन एक्चुअली में क्या है। पाइथन एक पॉपुलर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, गॉइडो वैन रॉसम ने क्रिएट किया था और रिलीज किया था 1991 में। Web development, software development, mathematics, system scripting के लिए यूज होती है। पाइथन क्या करती है? पाइथन सर्वर पे भी यूज होती है वेब एप्लीकेशंस बनाने के लिए। डेटाबेस सिस्टम से भी हम कनेक्ट कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं फाइल्स अगर हम डेटाबेस सिस्टम से कनेक्ट करते हैं। पाइथन को यूज करके हम जो बिग डेटा है उसको भी हैंडल कर सकते हैं और कॉम्प्लेक्स मैथमेटिक्स को परफॉर्म कर सकते हैं। पाइथन की सबसे बड़ी बात दोस्तों ये है कि हम एक्चुअली में पाइथन को क्यों यूज कर रहे हैं। पाइथन डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे वर्क करती है, जैसे कि Windows, Mac, Linux, Raspberry Pi etcetera. Python का सिंपल सिंटैक्स है as a similar to the English language. Python का जो सिंटैक्स रहता है वो डेवलपर्स को अलाउ करता है कि वो कम लाइन का कोड लिखें। इसी के साथ साथ जो दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है उसमें ज़्यादा लाइन का कोड लिखना पड़ता है। पाइथन कभी भी कंपाइलर पे रन नहीं होता है, पाइथन रन होता है इंटरप्रेटर सिस्टम पे। इसका मतलब ये रहता है कि कोड जो रहता है वो एग्जीक्यूट हो जाता है जैसे ही हम लिखते हैं, जितना जल्दी वो एग्जीक्यूट हो सकता है वो हो जाता है। इसका मतलब यहाँ पे प्रोटोटाइपिंग जो रहती है वो क्विक हो जाती है।
Python object oriented programming language है, पर इसको हम ट्रीट कर सकते हैं प्रोसीजरल और फंक्शनल और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड वे में। अब बढ़ते हैं मेरे नोट्स की तरफ और देख लेते हैं कि पहला मैंने क्या बनाए थे नोट्स में। दोस्तों सबसे पहले मैंने पाइथन का बेसिक Introduction पढ़ा था, उसमें मैंने एक बात तो यही समझी थी कि पाइथन का जो कोड रहता है वो रन होता है लाइन बाय लाइन। ऐसा नहीं है, कंपाइलर और इंटरप्रेटर का मेन डिफरेंस यही है। आपको मैं पहले बता देता हूँ कंपाइलर और इंटरप्रेटर का क्या काम है। अब मैं आपको पेंट ब्रश पे लेके चलता हूँ और एक चीज़ बता देता हूँ, ये कंपाइलर है, ये इंटरप्रेटर है। अब दोनों में डिफरेंस देख लेते हैं। फर्स्ट डिफरेंस, कंपाइलर और इंटरप्रेटर सेम ही चीज़ है, कुछ नहीं करते हैं। ये जो सोर्स कोड रहता है उसको मशीन कोड में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। तो ये आपको बात ध्यान रखनी है कि ये भी कोड को कन्वर्ट करता है, ये भी कोड को कन्वर्ट करता है, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद सबसे बड़ी बात रहती है कि जो कंपाइलर रहता है, मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिखा कि a is equals to one और b is equals to two और मुझे a plus B को ऐड करवाना है और आउटपुट मेरा जो रहेगा वो c में असाइन हो जाना चाहिए, तो इसकी थ्री वैल्यू रहेगी। तो कंपाइलर जो रहेगा, इस ऑपरेशन को ध्यान से देखिएगा, तो कंपाइलर जो रहेगा ना दोस्तों, वो क्या करेगा यहाँ पे कि वो सारा ये जो जितने भी इंस्ट्रक्शन है, ये जो पूरा एक्सप्रेशन लिखा है उसको पूरा एग्जीक्यूट कर देगा एक ही बार में। और इंटरप्रेटर है वो लाइन बाय लाइन, पहले उसने माना ए की वैल्यू वन आई, फिर बी की वैल्यू टू आई, फिर उसने A plus B operation perform कराया कि वन प्लस टू थ्री, फिर सी में वैल्यू जो आई उस थ्री, फिर उसको असाइन कर दिया सी में, यहाँ पे असाइनमेंट ऑपरेटर है बीच में। तो interpreter line by line work करता है। माना कि कंपाइलर इफिशिएंट रहता है मेमोरी के टर्म्स में, पर जो इंटरप्रेटर रहता है वो लाइन बाय लाइन ही कोड को रन करता है, और जो कंपाइलर रहता है वो ज़्यादा टाइम लेता है क्योंकि वो पूरे कोड को एग्जैक्ट एक साथ एग्जीक्यूट करता है और इंटरप्रेटर लाइन बाय लाइन करता है। तो ये डिफरेंस है, याद रखिएगा, आगे भी काम आएगा, इंटरव्यू में पूछ सकते हैं आपसे। पाइथन को अब मैंने आपको बता दिया हम पाइथन को क्यों यूज करते हैं। अब नोट्स की तरफ बढ़ चलते हैं और ये देखते हैं कि पाइथन का code run by run line होता है। अब मैं आपको लाइन बाय लाइन रन होता है। इसी के साथ साथ जो जावा और C plus plus other programming language है उसमें जो कोड रहता है वो किसी उनका कोई स्पेशल नेम रहता है या स्पेशल मेथड रहती है जहां से वो स्टार्ट होते हैं। जैसे सी प्लस प्लस में मेन रहता है, जावा में क्लास बनती है, तो वहां से वो स्टार्ट होते हैं। लेकिन पाइथन का ऐसा नहीं है। पाइथन में अगर मुझे सिर्फ दो नंबर को ऐड करना है, ये पाइथन का I D L E है जहाँ पे ये रन होता है, ये पाइथन शेल है, तो मुझे अगर दो नंबर को ऐड करना है तो मैंने बस सिंपली दो नंबर यहाँ पे लिखे। मान लीजिए कि मैं ए की वैल्यू टू दे देता हूँ और बी की वैल्यू थ्री दे देता हूँ, तो इससे दोस्तों ये होगा कि यहाँ पे वैल्यू असाइन हो जाएगी और अगर मुझे आगे भी कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करने रहे तो मैं कर सकता हूँ। और सिंपली मुझे बस ऐसा लिखना है कि ए प्लस b। दोस्तों जैसे ही मैं a प्लस बी लिखूंगा और एंटर करूंगा तो इस टाइप से मेरा यहाँ पे आंसर आ जाएगा। तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि कैसे ये line by line run execute हो रहा है और यहाँ पे हमें हाथों हाथ का हाथ आउटपुट दिख रहा है। यहाँ पे ना कोई मेन फंक्शन है, ना यहाँ पे हमें कोई वेरिएबल के टाइप डिक्लेयर करने पड़े हैं कि ए की ए जो है वो इंट टाइप का है या बी जो है वो फ्लोट टाइप का है। हमें यहाँ पे वेरिएबल के टाइप भी नहीं बताने पड़ रहे हैं क्योंकि यहाँ पे पाइथन का ऑटोमेटिक फीचर रहता है, वो खुद ही देख लेता है कि यहाँ पे वेरिएबल का जो टाइप है वो बाय डिफॉल्ट ले लेता है। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं फ्लोट वैल्यू भी लिखूंगा तो वो समझ जाएगा कि ये फ्लोट टाइप का है। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक्चुअली में काफ़ी सारे लोगों को और कैंडिडेट्स को एक दिक्कत रहती है और काफ़ी सारे इंटरव्यूज़ में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है कि ये जो प्रिंट है, मान लीजिए कि मुझे यहाँ पे अब जैसे कि ए की वैल्यू अगर मुझे प्रिंट करनी है तो मैं सिंपली प्रिंट लिखता हूँ और ये लिखता हूँ तो यहाँ पे सिंटैक्स एरर आ रही है क्योंकि हमने डायरेक्ट ए दिया है, हमने कुछ बताया नहीं है। तो इसका ये ऐसा सिंटैक्स होता है कि हमें जो भी लिखना है, ये डबल जो ये ब्रैकेट्स है इनके अंदर हम जो भी लिखेंगे जिसकी वैल्यू अगर हमने डिफाइन कर रखी है वो एज इट इज का एज इट इज यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। तो प्रिंट एक्चुअली में चीज़ है क्या? तो प्रिंट दोस्तों एक बिल्ट इन पार्ट है पाइथन लैंग्वेज का, हमको उसको वी नीड टू इंपोर्ट और include it from a library to make use of it. ये ऑटोमेटिकली रहता है, बिल्ट इन पार्ट रहता है पाइथन लैंग्वेज का। इसी के साथ साथ आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि यहाँ पे जो प्रिंट है ये एक बिल्ट इन पार्ट है। आपसे अगर पूछ लिया जाए कि प्रिंट क्या है, बिल्ट इन पार्ट है, अगर हम ऐसा बोल देते कि कुछ भी चीज़ को प्रिंट करवाने के लिए काम आता है तो ये थोड़ा रॉन्ग हो जाता है। हम ऐसा बोल सकते हैं it is an built in part of Python and it will be use to print something on the screen. तो अब हम ये देख सकते हैं, हमें बस जैसे ही प्रिंट करना है तो ये प्रिंट हो जाएगा। तो आपको ये बात अच्छे से ध्यान रखनी है। अब दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ यहाँ पे, और हमने पाइथन से रिलेटेड क्या लिखा था, हमने पाइथन से रिलेटेड यही लिखा था कि यहाँ पे जो इंटरप्रेटर रहता है या जो पाइथन की शेल रहती है वो मतलब इफिशिएंट रहती है। इसी के साथ साथ ये बिल्कुल अच्छा इंटरप्रेटर सिस्टम है क्योंकि यहाँ पे हमको सामने के सामने आउटपुट मिल रहा है। जैसे कि हम यहाँ पे आ, मैं अगर कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म कर रहा हूँ तो मुझे डायरेक्ट यहाँ पे आउटपुट मिल रहा है। अब इसी के साथ साथ नीचे बढ़ते हैं और देख लेते हैं कि और आगे क्या चीज़ है। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि पाइथन प्रोग्राम को हम कितने टाइप से रन कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे एक टॉपिक ऐड किया था कि पाइथन को हम कितने पाइथन प्रोग्राम को हम कितने टाइप से रन कर सकते हैं, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, पर आपको बेसिकली ध्यान होना चाहिए। आप आईडीएलई से कर सकते हैं, ये जो आईडीएलई है पाइथन का शेल है, इससे भी आप कर सकते हैं। इसी के साथ साथ आप कमांड प्रॉम्प्ट से भी कर सकते हैं, जो सीएमडी रहता है विंडोज में, कमांड प्रॉम्प्ट से भी कर सकते हैं। लिनक्स में भी जो दोस्तों इस टाइप से लिनक्स में भी रहता है, उसमें भी आप रन कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे सीएमडी रहता है। इसी के साथ साथ यहाँ पे आप पाइथन कमांड लाइन से भी कर सकते हैं। पाइथन का जो वर्जन होता है उसके साथ पाइथन कमांड लाइन भी आती है, शायद यहाँ पे दोस्तों हो, जैसे ये इस टाइप से ये पाइथन की कमांड लाइन है, तो यहाँ पे भी आप पाइथन के जो प्रोग्राम है उसको रन कर सकते हैं। अब जैसे कि यहाँ पे पाइथन डिफाइन नहीं करा, ये पाइथन की कमांड लाइन है, तो यहाँ पे आप पूरा उस टाइप से इसे जो है वो ऐड कर सकते हैं। जैसे कि ए प्लस अब बी कर दूँ तो यहाँ के यहीं हमें आउटपुट दिख जाएगा। तो ये पाइथन की कमांड लाइन है, सीएमडी एक अलग टाइप है और आईडीएलई में भी रन कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये इसका मतलब क्या होता है। यहाँ पे ये जो एरो दे रखा है, या हम इसे लेस देन नहीं बोलते हैं, हम इसे हम इसे बेसिकली क्या बोलते हैं कि ये इंटरेक्टिव प्रॉम्प्ट है दोस्तों। एक्चुअली में जब क्या होता है, जब ये जो एरो रहता है ये रिप्रेजेंट करता है कि हम इंटरेक्टिव मोड में हैं और हम जो भी इसके आगे क्वेरी लिखेंगे या जो भी हम इसके आगे ऑपरेशन लिखेंगे वो एज इट इज परफॉर्म हो जाएगा या वो हमें कुछ आउटपुट देगा। तो इसको हम ग्रेटर देन का साइन या लेस देन का साइन ना बोलते हुए हम इसे इंटरेक्टिव प्रॉम्प्ट बोलते हैं। तो दोस्तों याद रखिएगा कि जब भी ऐसा लिखा है तो मतलब आप इंटरेक्टिव प्रॉम्प्ट में और आगे क्वेरी एग्जीक्यूट हो रही है। अब दोस्तों मैं आपको मॉड्यूल्स के बारे में बाद में बताऊंगा, उससे पहले हम आपको मैं आपको ये बता देता हूं कि आईडीएलई जो रहता है वो थ्री की फैसिलिटीज प्रोवाइड करता है। पाइथन का आप एक्सप्रेशन लिख रहे हैं और कोड लिख रहे हैं तो आप डायरेक्टली रिजल्ट्स को यहीं के यहीं देख सकते हैं, ना आपको कोई फाइल सेव करने की ज़रूरत है ना कुछ, आप यहीं के यहीं कर सकते हैं। पाइथन में आपको अगर बनाना हो तो आप न्यू फाइल में जाके भी फाइल को एग्जीक्यूट कर सकते हैं सेव करके। पर दोस्तों यहाँ पे सबसे बड़ी बात रहती है, एक कोड एडिटर रहता है जो कि प्रोवाइड करता है पाइथन का स्पेसिफिक कलर, सिंटेक्स और हाईलाइटिंग इंडेंटेशन सपोर्ट। अब दोस्तों ये इंडेंटेशन क्या होता है? इंडेंटेशन का दोस्तों मतलब ये होता है कि जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिखा if A is greater than B और कॉलन, अब यहाँ पे मैंने लिख दिया कि प्रिंट ए, यहाँ पे मैंने लिख दिया print A else print B. तो दोस्तों इस टाइप से ये रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अब ए जो है, ए की वैल्यू यहाँ पे क्या थी, टू थी दोस्तों। अब बी की वैल्यू क्या थी, थ्री थी। तो अब जो टू है वो क्या थ्री से, टू क्या थ्री से बड़ा है क्या दोस्तों? मीन्स यहाँ पे टू थ्री से बड़ा नहीं है, तो ये कंडीशन, ये जो इफ है और इसके अंदर ये जो यहाँ से मैंने ये पूरा लिख रखा है दोस्तों, ये जो मैं आपको हाईलाइट करके बता रहा हूँ, ये पूरा इफ का ब्लॉक है। तो यहाँ पे कोलन के बाद आपने यहाँ पे कुछ स्पेस देखी होगी, तो ये इंडेंटेशन रहता है। इंडेंटेशन मतलब जहां भी हम जो लिखते हैं नीचे उसके कुछ आगे स्पेस आ जाती है, जिससे कि वो ब्लॉक के बारे में पता चल सकता है कि यहाँ पे पूरा ब्लॉक है। अब सी में हम कैसे लिखते थे, इंट मेन लिख रहे हैं, उसी के नीचे सब कुछ लिख रहे हैं, print F, scan F, C out, C in.
पर दोस्तों सबसे बड़ी बात रहती है, अब ये जैसे एल्स है तो ये यहाँ पे इंडेंटेशन है, तो ये इसका पूरा ब्लॉक है। तो ये ब्लॉक को रिप्रेजेंट करने के लिए इंडेंटेशन काम आती है, पूरा अच्छे से पता चलता है। पाइथन में इसका काफी यूज है आगे। तो इस टाइप से यहाँ पे ये फॉल्स हो गया तो ये कंडीशन चल गई, प्रिंट बी कर दो क्योंकि प्रिंट बड़ा, अब मतलब बी बड़ा है तो थ्री हो गई वैल्यू। अब दोस्तों इसी के साथ साथ पाइथन का जो इंटरप्रेटर रहता है उसकी सबसे खास ये बात है कि वहां पे एक डीबगर रहता है, जो कि यूज डीबगर का दोस्तों ये यूज रहता है कि मान लीजिए हमारे कोड में कुछ एरर आ गई है या हमारे कोड कोड में जो बग्स आ गए हैं या कुछ, तो उनको आइडेंटिफाई करना और उनको किल कर देना, जिससे कि हमारा जो कोड है वो इजीली स्मूथली रन हो जाए। काफ़ी सारे कोड एडिटर हैं पाइथन के, पाईचार्म हो गया, इसी के साथ स्पाइडर हो गया, एनाकोंडा हो गया, जुपिटर नोटबुक हो गया, आप वहाँ पे भी चला सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। उनकी अलग फंक्शनलिटीज है, इंटरप्रेटर की अलग फंक्शनलिटीज है। अब दोस्तों मैं आपको एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो मैं बाद में बताऊंगा एक सेपरेट वीडियो में कि प्रोग्राम एग्जीक्यूशन क्या होता है पाइथन में। काफ़ी सारे कैंडिडेट से इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक्चुअली में बाइट कोड कंपाइलेशन क्या होता है, डॉट पीवाईसी फाइल क्या होती है। और मैं आपको बता दूं पाइथन की जो फाइल रहती है जिससे हम पाइथन की फाइल को सेव करते हैं उसको डॉट पीवाई फाइल बोलते हैं। तो उसका वो जो एक्सटेंशन रहता है कि जितनी भी पाइथन की फाइल रहती है वो उसी से सेव होती है। तो ये कंसेप्ट मैं आगे आपको एक सेपरेट वीडियो में एक छोटी सी वीडियो बनाऊंगा पाँच मिनट की, लेकिन पाँच या तीन मिनट की, लेकिन उसमें पाइथन का आपको बताऊंगा क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी इंटरव्यू में मुझसे पूछा गया था। अब दोस्तों मैं आपसे आगे बढ़ता हूँ और यहाँ पे मैं देख लेते हैं अपन कि दोस्तों यहाँ पे हम सब देख लेते हैं कि किस टाइप से नेक्स्ट कंसेप्ट है। तो दोस्तों नेक्स्ट कंसेप्ट समझने से पहले दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ, एक कंसेप्ट बताता हूँ, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अब दोस्तों यहाँ पे जैसे मान लीजिए कि मैंने कोड लिखा, जैसे मैंने यहाँ पे ए की जो वैल्यू है वो यहाँ पे मैंने काफ़ी सारा कोड लिख लिया, जैसे कि ए की वैल्यू है टू, बी की वैल्यू है थ्री, फिर दोस्तों इसी के साथ फिर मैंने लिखा सी की वैल्यू जो है फोर, फिर मैंने लिखा डी की वैल्यू जो है फाइव। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने प्रिंट करवा दी A comma B comma C comma D. अब इस टाइप से मैंने वैल्यू प्रिंट करवा दी टू थ्री फोर फाइव, ये वैल्यू प्रिंट हो गई। अब मैंने I D L E close कर दिया, जैसे मान लीजिए मैंने अब I D L E close कर दिया, यहाँ से मैंने कंप्यूटर भी शट डाउन कर दिया। अब मैं वापस I D L E पे जाता हूँ। अब I D L E पे जाता हूँ तो क्या मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पे कुछ वैल्यूज है। अब मैं ए लिखूंगा, मैं चाहता हूँ कि मेरी ए की वैल्यू प्रिंट हो जाए जो मैंने पहले दी थी, तो यहाँ पे तो कुछ आ ही नहीं रहा है, यहाँ पे ऐसा लिखा आ रहा है ए इज नॉट डिफाइंड. तो अब मैं क्या करूँ, तो इस, इस टाइप की जो प्रॉब्लम्स रहती है उनको सॉल्व करने के लिए एक कंसेप्ट आता है मॉड्यूल। अब मॉड्यूल क्या होता है उसको समझते हैं। सबसे पहले मान लीजिए ये इंटरप्रेटर है, आप यहाँ पे जो भी कोड लिखते हैं इसे बंद कर देते हैं, सब जो रहता है वो पूरा एग्जिट हो जाता है, फिनिश हो जाता है, आपको कुछ भी वापस से नहीं मिलने वाला, आपको शुरुआत से कोड लिखना पड़ता है। तो दोस्तों इस टाइप से तो हमें काफ़ी प्रॉब्लम होगी, क्योंकि मान लीजिए कि अगर टेन थाउजेंड लाइन या वन लाख लाइन का कोड है तो हम कैसे लिखेंगे बार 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 आके। हम इसे उस किस टाइप से इसे हम पूरा कर सकते हैं। तो उसके लिए हमारे पास एक कंसेप्ट आया जिसको मॉड्यूल्स बोलते हैं। अगर हमारे प्रोग्राम को हमें सेव करना है परमानेंटली तो हमको हमारे कोड को लिखना पड़ेगा फाइल्स में, जिनको हम मॉड्यूल्स भी बोलते हैं। मॉड्यूल्स कुछ नहीं होता है, सिंपली टेक्स्ट फाइल होती है पाइथन में। इसी के साथ साथ इसको हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि टेक्स्ट फाइल होती है पाइथन, जिसमें पाइथन के स्टेटमेंट रहते हैं। मॉड्यूल सिंपली टेक्स्ट फाइल रहती है पाइथन में, जिसमें पाइथन के स्टेटमेंट रहते हैं, या हम बोल सकते हैं कि पाइथन के स्टेटमेंट रहते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ कि जैसे कि अब ये फाइल्स है, अब ये फाइल आ गया, यहाँ पे पाइथन का इंटरप्रेटर का एक फीचर है कि मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिख दिया a is equals to three, b is equals to four, और मैंने प्रिंट करवा दिया ए की वैल्यू और ए कॉमा बी की वैल्यू। ठीक है दोस्तों, अब मैंने यहाँ पे प्रिंट करवा दिया। अब मैं इसे सेव कर देता हूँ। तो अब मैं इसे सेव कर दूंगा तो यहाँ पे मैंने कर दिया लोकेश टू और पी वाई वहाँ पे सेव, ये डॉट पी वाई आपको देने की जरूरत नहीं, वो ऑटोमेटिकली सेव हो जाता है। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरी एक फाइल बन गई है Lokesh dot Lokesh two dot P Y. अब मैं इसे जब भी रन करना चाहूँ, मान लीजिए मैं कंप्यूटर बंद कर देता हूँ, आइडियली बंद कर देता हूँ, तो भी मैं इस फाइल को यहाँ पे ओपन करके देख सकता हूँ और मैं इसे रन कर सकता हूँ। जैसे ही मैं इसे रन करूँगा, कभी भी मैं इसे रन करूँगा, जैसे कि दोस्तों अभी हम देख लेते हैं, इस फाइल पे जाते हैं और हम इसे रन करते हैं, तो ये आउटपुट आ गया थ्री फोर। आप यहाँ पे आउटपुट देख सकते हैं। तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ यहाँ से कि आपने यहाँ पे फाइल सेव करी, उसके बाद आप कंप्यूटर बंद कीजिए, कुछ भी कीजिए, लैपटॉप बंद कीजिए, आप वापस आ सकते हो और इस फाइल को ओपन करके चला सकते हैं। तो मॉड्यूल्स का कंसेप्ट भी कुछ इस टाइप का ही है। आपको अगर प्रोग्राम को परमानेंटली सेव करना है तो आप अपना कोड जो है वो फाइल्स में लिख सकते हैं। अब दोस्तों आपको एक बात बताना चाहता हूँ, काफ़ी सारे मॉड्यूल्स है, लाइब्रेरी मॉड्यूल है, मैथ मॉड्यूल है, हम आगे भी डिस्कस करेंगे डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेशंस परफॉर्म करने के लिए। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ आती है कि अगर मान लीजिए यहाँ पे हमारे पास पाइथन की स्क्रिप्ट है, हमारे पास पाइथन की स्क्रिप्ट है और अगर मुझे कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करना है, जैसे कि मैंने कुछ भी ऑपरेशन परफॉर्म करा और हम चाहते हैं कि यहाँ पे हमारी वैल्यू दिखे, गायब नहीं हो जाए, तो उसके लिए हम इनपुट का यूज़ कर सकते हैं। या दोस्तों हम इनपुट का यूज़ जनरली इनपुट लेने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर मुझे इनपुट लेना है कि इंटर माय नेम, तो दोस्तों इस टाइप से अगर मुझे कुछ भी इनपुट लेना है तो वो बता देगा कि इंटर माय नेम मतलब मेरा नाम प्रिंट करो। जैसे मैं लोकेश लिखता हूँ तो इस टाइप से यहाँ पे लोकेश प्रिंट हो जाएगा। तो इनपुट जो है वो इनपुट लेने के लिए काम आता है कि अगर आपको स्पेसिफिकली कुछ इनपुट लेना है तो उसके लिए इनपुट काम आता है। पर दोस्तों अगर यहाँ पे आप अगर डायरेक्ट ये इनपुट लिख देते हैं और यहाँ पे टू, सो दोस्तों अब देख लेते हैं यहाँ पे कि हम इनपुट लिख रहे हैं लेकिन यहाँ पे कुछ इन्वर्टेड कॉमा जैसा आ रहा है, सिंगल इन्वर्टेड कॉमा आ रहा है। तो दोस्तों एक चीज़ बताना चाहता हूँ, ये जो इनपुट रहता है बाय डिफ़ॉल्ट, अगर हम इसका अगर हम इसका भी टाइप देख लें तो ये टाइप जो रहती है वो बिल्ट इन फंक्शन और मेथड है, हमें ये पता है। ये जो टाइप है, अब ये टाइप से मैं क्या देख रहा हूँ, टाइप से हम ये देख सकते हैं कि जो हमारी पर्टिकुलर वैल्यू है वो किस टाइप की है। जैसे मान लीजिए कि अगर मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ सिक्स, मान लीजिए मैं यहाँ पे बी की वैल्यू दे देता हूँ सिक्स, और मुझे अब टाइप मुझे पता करना है कि बी किस टाइप का है, मतलब ये कौन सा इसका डेटा टाइप है या ये किस टाइप का है। तो हम देखेंगे तो ये इंट का है, मतलब यहाँ पे उन्होंने बता दिया है कि ये क्लास इंट का है। तो इसी टाइप से आप ध्यान से उसे देखिए, जब भी हम इनपुट ले रहे हैं या इनपुट के अंदर हम कुछ भी देंगे या हम कुछ भी, जैसे मैं वैल्यू दे देता हूँ तो पता है दोस्तों ये, ये जो वैल्यू रहेगी ना, तो ये जो वैल्यू रहेगी ये हमेशा स्ट्रिंग टाइप की रहेगी। क्योंकि जैसे कि मान लीजिए मैं ए की वैल्यू नाइन मैं ए में लिख देता हूँ कि आप इनपुट ले लो, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे ए में हम देख लेते हैं कि जैसे ये इनपुट है तो मान लीजिए मैंने डाल दिया सेवन। अब मुझे टाइप देखना है ए का, तो मैं जैसे ही ए का टाइप देखूंगा तो ये स्ट्रिंग प्रिंट हो रहा है। क्यों स्ट्रिंग प्रिंट हो रहा है दोस्तों, जबकि ये तो इंट है, ये सेवन तो इंटीजर है, ये स्ट्रिंग नहीं है। पर दोस्तों मैंने आपको बताया इनपुट बाय डिफॉल्ट स्ट्रिंग ही कंसीडर करता है। इसके लिए हमारे पास एक ऑप्शन है, हमें यहाँ पे इंट लिखना पड़ेगा और हम यहाँ पे इनपुट दे देंगे। तो ये सिंपली टाइप है, यहाँ पे अगर हम सेवन लिखेंगे और अब हम अगर टाइप चेक करते हैं ए का, तो दोस्तों हमें यहाँ पे मालूम पड़ जाएगा कि इंट क्लास का है। आप यहाँ पे डिफरेंस देख सकते हैं सिर्फ इंट लिखने से, क्योंकि वो इनपुट जो रहता है वो स्ट्रिंग के रूप में रहता है। तो स्ट्रिंग के आगे कंसेप्ट देखेंगे, पर ये एक बेसिक कंसेप्ट था, जानना बहुत ही जरूरी था। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इंटरेक्टिव प्रॉम्प्ट के बारे में मैंने आपको बता दिया है किस टाइप से पाइथन के प्रोग्राम कैसे रन करना है। आप पाइथन के प्रोग्राम को बहुत ही इजीली रन कर सकते हैं। अब पाइथन के इंडेंटेशन के बारे में मैं आपको बता चुका हूं कि ये रिफर करता है space at the beginning of code line. Python का जो इंडेंटेशन रहता है उसको यूज करके हम इंडिकेट करते हैं ब्लॉक ऑफ कोड। यहाँ पे अगर आगे स्पेस है, जैसे मैंने आपको बताया था, यहाँ पे अगर आगे स्पेस है तो ब्लॉक ऑफ कोड जो रहता है वो रिप्रेजेंट करता है। अब दोस्तों बढ़ते हैं वेरिएबल की तरफ। अब वेरिएबल के लिए मैं आपको पहले बता देता हूँ, शायद मैं फोटो क्लिक करना भूल गया हूँ यहाँ पे वेरिएबल का। बाकी वेरिएबल का मैं आपको बता देता हूँ, एक बार हम नीचे चेक कर लेते हैं कि वेरिएबल के जो फोटो थे वो कहाँ हैं, क्योंकि उसे फिर हमें, हाँ तो दोस्तों ये है, मैं क्लिक करना नहीं भूला हूँ। वेरिएबल का मतलब क्या होता है दोस्तों, अब मैं एक चीज़ बताता हूँ। यहाँ पे जो भी चीज़ चल रही थी अभी, जैसे कि यहाँ पे मैं सिर्फ अगर मैं यहाँ पे सिंगल लिख देता टू और थ्री लिख देता तो सिर्फ वैल्यू प्रिंट हो रही है। अब दोस्तों अगर मुझे ऑपरेशन परफॉर्म करना है, जैसे मैं टू प्लस थ्री लिख देता हूँ तो ये भी फाइव हो रहा है। अब ऐसे ही मैं अगर कितने भी two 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 three three लिखते रहूं तो क्या मतलब है। तो दोस्तों एक चीज बताना चाहता हूं कि जैसे हमें हमारे नाम से आइडेंटिफाई किया जाता है, तो जो वेरिएबल रहता है वो नेम रहता है मेमोरी लोकेशन का, जहां पे हम डेटा को स्टोर करते हैं। अब इसका ही क्या मतलब होता है, जैसे मान लीजिए मैंने एक वेरिएबल बनाया ए नाम का, ये मेरा वेरिएबल है, मैंने इक्वल्स टू में लिख दिया टू।
तो हम ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ए नाम का वेरिएबल है और उसके अंदर वैल्यू जो है वो टू है। तो वेरिएबल क्या होता है, नेम रहता है मेमोरी लोकेशन का वेयर we store data. अब इसको वेरिएबल क्यों बोलते हैं, इसके दो कारण है। पहला तो मेमोरी लोकेशन रहती है जहां पे डेटा स्टोर रहता है। दूसरी यह चीज रहती है यहाँ पे, दूसरी दोस्तों ये चीज रहती है कि name of memory location where we store data. अब वाई वेरिएबल प्रोग्राम को समझने के लिए काम आता है, इसी के साथ साथ ये वेरी करता है। मतलब वेरिएबल का मतलब ये रहता है कि ये कांस्टेंट नहीं रहता है, ये चेंज होता रहता है। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे मैं एक बहुत बड़ा प्रोग्राम बना रहा हूँ, वन लाख लाइन का है, वन थाउजेंड लाइन का, तो मुझे ए की वैल्यू बार बार चाहिए और मुझे चेंज करनी है कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए। मैं ए की वैल्यू कभी सिक्स दे देता हूँ, ए की वैल्यू मैं कभी सेवन दे देता हूँ, एट दे देता हूँ, ए की वैल्यू जो है वो मैं नाइन भी दे देता हूँ या जीरो दे देता हूँ। तो फिर मैं जो ए की वैल्यू है तो वो ए की वैल्यू देखूंगा तो यहाँ पे ए की वैल्यू लेटेस्ट प्रिंट होगी क्योंकि हमने ए की वैल्यू यहाँ पे जीरो दे रखी है। तो अब यहाँ पे कितनी ए की वैल्यू चाहिए, तो दोस्तों ये वेरी हो रहा है, ये कांस्टेंट नहीं है कि ए की वैल्यू टू दे दी तो सिर्फ टू ही चलेगा आगे तक, ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट नहीं है, ये वेरी हो रहा है, इसलिए इसको वेरिएबल बोलते हैं। अब दोस्तों मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ और यहाँ पे देख लेते हैं कि वेरिएबल के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है, आपको ध्यान रखने। मैंने यहाँ पे लिख रखे हैं कि फर्स्ट लेटर जो है वो अंडरस्कोर हो सकता है, इसी के साथ साथ डिजिट नहीं हो सकता है। जैसे कि मान लीजिए आप यहाँ पे अगर वेरिएबल को ऐसे लिखेंगे कि मान लीजिए मैंने वन is equals to लिख लिया नाइन, तो अब ये क्या है दोस्तों, ये सिंटेक्स एरर है, can not assign to literal. अगर आप यहाँ पे मीन्स uh, अगर आप यहाँ पे जो है वेरिएबल का अंडरस्कोर भी दे देंगे तो भी वेरिएबल चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है वेरिएबल में। जैसे अंडरस्कोर दे देते हैं और आप प्रिंट करवाते हैं अंडरस्कोर की, तो ये भी वेरिएबल के रूप में ही कंसिडर्ड होता है और यहाँ पे वैल्यू प्रिंट हो जाती है जीरो। आप देख सकते हैं यहाँ पे अंडरस्कोर की वैल्यू जीरो थी। तो इस टाइप से दोस्तों आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि डिजिट नहीं हो सकता है, लेटर हो सकता है, इसी के साथ डिजिट नहीं हो सकता, अंडरस्कोर हो सकता है। अब दोस्तों यहाँ पे कुछ एक पॉइंट्स देख लेते हैं जिसका नाम है लिटरल्स। और लिटरल्स क्या होते हैं, क्यों यूज किए जाते हैं। अब लिटरल्स का दोस्तों मतलब ये होता है कि डेटा जो कि हम किसी वेरिएबल और कांस्टेंट में दे रहे हैं या पुट कर रहे हैं। जैसे मैंने a is equals to nine लिखा तो ये लिटरल है क्योंकि दोस्तों यहाँ पे कुछ डेटा जा रहा है, वेरिएबल में डेटा जा रहा है, कांस्टेंट में डेटा जा रहा है। तो लिटरल जो रहते हैं बेसिकली दो टाइप के रहते हैं, काफ़ी सारे टाइप के भी रहते हैं यहाँ पे नीचे, जैसे कि न्यूमेरिक हो गए, न्यूमेरिक में इंट, लॉन्ग, फ्लोट, ये लिटरल्स हैं। स्ट्रिंग हो गया, बुलियन लिटरल हो गया, जैसे कि ट्रू फॉल्स, स्पेशल लिटरल्स। अब दोस्तों एक चीज़ बताना चाहता हूँ, लिटरल का सिर्फ खाली यही मतलब रहता है कि जो हम डेटा दे रहे हैं किसी भी वेरिएबल या कांस्टेंट में, न्यूमेरिक लिटरल इस टाइप से होते हैं और स्ट्रिंग लिटरल जो वैल्यू इनक्लोज्ड होती है सिंगल और डबल कोट्स में, उसको हम स्ट्रिंग लिटरल्स बोलते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम पढ़ते हैं वेरिएबल्स के टाइप्स के बारे में कि वेरिएबल कितने टाइप के होते हैं। जनरली वेरिएबल जो रहते हैं वो दो टाइप के होते हैं, ग्लोबल वेरिएबल और एक लोकल वेरिएबल।
अब ये ग्लोबल वेरिएबल और लोकल वेरिएबल का मतलब क्या होता है? ग्लोबल वेरिएबल का मतलब ये होता है ऐसे वेरिएबल जो कि फंक्शन के बाहर बनाए जाएं, जैसे कि ये वेरिएबल है तो इसको फंक्शन के बाहर बनाया तो वो ग्लोबल वेरिएबल है। ग्लोबल वेरिएबल को कोई भी यूज कर सकता है, फंक्शन के अंदर भी यूज हो सकते हैं, बाहर भी यूज हो सकते हैं, ग्लोबली एक्सेसिबल रहते हैं। बाकी अगर इस फंक्शन के अंदर अगर आप वेरिएबल बनाएंगे, दूसरा टाइप के वेरिएबल होते हैं लोकल वेरिएबल। अब इसी के साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे एक जैसे फंक्शन है, इसके अंदर आपने एक वेरिएबल बनाया x is equals to Lokesh, तो ये क्या हो गया, ये हो गया एक लोकल वेरिएबल, क्योंकि ये सिर्फ इस फंक्शन के अंदर ही एक्सेसिबल होगा, बाहर नहीं होगा। मान लीजिए कि यहाँ पे एक ग्लोबल वेरिएबल है, जैसे कि यहाँ पे एक ग्लोबल वेरिएबल है, मैं आपको पेंट ब्रश पे लेके चलता हूँ और पूरा अच्छे से बताता हूँ कि किस टाइप से ग्लोबल और लोकल वेरिएबल है। यहाँ पे एक वेरिएबल है, x की कुछ वैल्यू है, यहाँ पे फंक्शन है, फिर यहाँ पे x is equals to एक और वेरिएबल है। तो अब दोस्तों ये वेरिएबल तो ग्लोबल है क्योंकि ये कहीं भी यूज हो सकता है, फंक्शन के अंदर भी यूज हो सकता है, फंक्शन के बाहर भी यूज हो सकता है। पर सबसे बड़ी बात, ये जो वेरिएबल है ये लोकल है। कि ये लोकल क्यों है दोस्तों? क्योंकि यहाँ पे जो ये वेरिएबल है ये सिर्फ इसी फंक्शन के अंदर यूज होगा, मतलब ये बाहर यूज नहीं हो सकता है। मान लीजिए कि इस फंक्शन को आपको यहाँ पे, आप मान लीजिए कि यही वेरिएबल सेम नाम का वेरिएबल यहाँ पे यूज कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे भी x कर रहे हैं और यहाँ पे भी x कर रहे हैं, लेकिन दोनों की डिफरेंट वैल्यू है क्योंकि ये ग्लोबल है और ये लोकल वेरिएबल है। मान लीजिए इस ग्लोबल वेरिएबल को आपको इस फंक्शन के अंदर भी चलाना है या इस फंक्शन के अंदर भी यूज करना है, तो आप यहाँ पे ग्लोबल कीवर्ड का यूज कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर सेम नाम से एक फंक्शन, सेम नाम से दोनों वेरिएबल बन गए तो उनकी वैल्यू डिफर कैसे होगी, क्योंकि ये वैल्यू तो वो मान के यही चलेगा कि इसकी वैल्यू तो पूरी इसकी तरह सेम है। तो इस टाइप से आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि जब भी हमें अगर किसी भी ग्लोबल वेरिएबल को यूज करना है, मान लीजिए कि हमें जो वैल्यू है उसको ग्लोबली इनसाइड भी करना है फंक्शन के, तो ग्लोबल कीवर्ड के दो यूज होते हैं। सबसे बड़ी बात, फंक्शन के बाहर भी अगर हमें इस वैल्यू को यूज करना है, ग्लोबली यूज करना है, तो हम ग्लोबल कीवर्ड का यूज कर सकते हैं। इसी के साथ अगर वैल्यू चेंज करनी है वेरिएबल की सिमिलर कोड में, तो उसके लिए भी यूज हो सकता है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे x की वैल्यू वन दे रखी थी और यहाँ पे भी x की वैल्यू कुछ और होती, पर ये ग्लोबल कीवर्ड है। अगर यहाँ पे कुछ x और होता तो फिर हम क्या समझते कि ये लोकल वेरिएबल है, सिर्फ इसी के अंदर यूज हो रहा है, तो फिर वो वैल्यू चेंज हो जाती है। तो इस टाइप से आपको याद रखना है लोकल और ग्लोबल वेरिएबल। अब पाइथन के कमेंट्स आते हैं। कमेंट्स क्या चीज होती है दोस्तों? कमेंट्स का मतलब ये होता है कि Python comments can be use to explain Python code, use to make code more readable. मान लीजिए कि यहाँ पे मैंने हजार लाइन का कोड लिखा। अब मान लीजिए कि कल से कहीं नया प्रोग्रामर आए या फिर जो आपके टीममेट्स है वो आप सभी के साथ काम करते हैं, तो उनको कैसे पता चलेगा कि ये कोड आपने इतना यहाँ तक लिख लिया है। मान लीजिए आपने 500 लाइन लिखी, लेकिन कल से वो आपसे आके बोलते कि नहीं आपने तो 100 लाइन ही टाइप की है, तो उसके लिए आप कमेंट्स का यूज़ कर सकते हैं। कमेंट्स एग्जीक्यूटेबल कभी भी नहीं होते हैं। सबसे बड़ी बात ये रहती है कमेंट्स की कि जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे लोकेश लिखा तो ये लोकेश को प्रिंट नहीं करवाएगा। अगर मैं सीधा ऐसा लिखूंगा तो ये एरर दे देगा, पर अगर मैं इसे कमेंट्स में लिखूंगा तो ये यहाँ पे एरर नहीं देगा, क्योंकि ये इसे स्किप कर देगा। ये सिर्फ रीडेबल फॉर्म के लिए कि हाँ आप पढ़ सकते हैं, या आपको कुछ भी ऑपरेशन परफॉर्म करवाना है। जैसे अगर मान लीजिए आप ए प्लस बी करवाते हैं और उसके आगे कमेंट में डाल देते हैं कि एडिशन, तो यहाँ से आप ये स्पेसिफाई कर सकते हैं कि यहाँ पे एडिशन हो रहा है दो नंबर का। तो इस टाइप से कमेंट्स का काम रहता है। इसी के साथ साथ दोस्तों अब मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि ग्लोबल वेरिएबल के बारे में हमने पढ़ लिया है कि ऐसे वेरिएबल जो कि फंक्शन के आउटसाइड क्रिएट होते हैं इनको यूज कर सकते हैं फंक्शन इनसाइड ऑफ आउटसाइड। अब यहाँ पे नई चीज पढ़ते हैं जिसका नाम है Python keywords and identifier. Identifier के बाद पहले पढ़ते हैं, पहले Keywords के बारे में जान लेते हैं। Keywords दोस्तों क्या होते हैं? Keywords की से ही समझ आ रहा है कि कुछ की है, मींस Keywords हैं जिनसे हम यूनिकली या अलग ही इनकी पहचान रहती है। तो Keywords का मतलब ये होता है रिजर्व वर्ड्स होते हैं, इनको यूज करके हम डिफाइन करते हैं सिंटैक्स और स्ट्रक्चर पाइथन लैंग्वेज का। 33 Keywords हैं और वो केस सेंसिटिव हैं। केस सेंसिटिव दोस्तों ऐसा नहीं रहता है, इसका मतलब केस सेंसिटिव में ये मतलब नहीं रहता है कि वो मतलब बड़े लेटर्स में भी है या लार्ज कैपिटल में भी है, स्मॉल में भी है, वो केस सेंसिटिव है, वो जैसे हैं वैसे ही हैं। पर जो तीन कीवर्ड हैं ट्रू, फॉल्स और नन, उनको ऐसा का ऐसा ही लिखा जाता है जैसे कि लोअर केस में, जैसे कि they are written as usual, other are in lower case. Case sensitive से ये मतलब है कि जितने भी पाइथन के 33 Keywords हैं वो सभी लोअर केस में हैं, ठीक है दोस्तों। पर जो ट्रू, फॉल्स और नन है, जैसे ये ट्रू है तो टी कैपिटल है, एफ कैपिटल है, एन भी कैपिटल है यहाँ पे, तो इस टाइप से ये तीनों को सेम लिखा जाता है, बाकी सब लोअर केस में लिखे जाते हैं। तो Keywords कभी भी जो रहते हैं वो वेरिएबल नेम नहीं हो सकते हैं या वेरिएबल फंक्शन का नाम और अदर आइडेंटिफायर के रूप में हम उन्हें ऐड नहीं कर सकते। काफी सारे कीवर्ड है जैसे कि ट्रू, फॉल्स, नन, ये सब Keywords ही हैं। अब आइडेंटिफायर्स होते हैं। आइडेंटिफायर दोस्तों, आइडेंटिफायर का क्या मतलब होता है? आइडेंटिफायर जो कि नाम रहते हैं ऐसे जो कि हम हमारे प्रोग्राम में यूज करते हैं, जैसे कि वेरिएबल का नाम, फंक्शन का नाम। तो दोस्तों ये सब आइडेंटिफायर है, क्योंकि नाम ही तो दे रहे हैं हम, किसी को नेम दे रहे हैं। अभी हमें भी हमारे किस मतलब डिफाइन किया जाता है या हमें किससे यूनिकली आइडेंटिफाई किया जाता है, हमारे नेम से, कि इस पर्सन का पर्टिकुलर ये नेम है। तो उस टाइप से पाइथन के आइडेंटिफायर भी होते हैं। पाइथन के आइडेंटिफायर की कुछ कंडीशन रहती है कि फर्स्ट लेटर कभी भी लेटर या underscore first should be letter और अंडरस्कोर हो सकता है, डिजिट नहीं हो सकती है, स्पेशल सिंबल भी यूज नहीं कर सकते हम, और आइडेंटिफायर किसी भी लेंथ के हो सकते हैं, और कीवर्ड कभी भी आइडेंटिफायर नहीं होते। जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे पहले ही बता दिया, कीवर्ड अलग चीज़ है।
अब बढ़ते हैं ऑपरेटर्स की तरफ। अब ये ऑपरेटर्स किस काम में आते हैं? सबसे पहले अगर कुछ भी ऑपरेशंस परफॉर्म करवाना है हमें तो उसके लिए ऑपरेटर काम आते हैं। मान लीजिए कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ थ्री प्लस फोर, तो दोस्तों यहाँ पे आपको यहाँ पे बताऊँ तो ये जो बीच में प्लस है इसको हम ऑपरेटर बोलते हैं, और ये जो थ्री और फोर है ये ऑपरेंड है। ऑपरेंड से मेरा यहाँ पे ये मतलब है कि इन दोनों ये जो हैं इसमें प्लस जो है वो ऑपरेटर है, तो एडिशन, सब्सट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म करने के लिए यहाँ पे ये ऑपरेटर रहेगा और यहाँ पे ये दोनों ऑपरेंड रहेंगे। तो दोस्तों ऑपरेटर्स का मतलब आपको समझ आ गया होगा कि ये सिंबल जो रहते हैं जो कि यूज होते हैं कंप्यूटेशन के लिए। अब मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे कुछ टाइप्स रहते हैं ऑपरेंड्स के बेसिस पे। ये टू और फोर ऑपरेंड्स है तो उनके बेसिस पे दो टाइप के ऑपरेटर रहते हैं, एक यूनरी एक बाइनरी। You, unary में दोस्तों सिंगल ऑपरेंड रहता है, इसी के साथ साथ बाइनरी ऑपरेटर में टू ऑपरेंड रहते हैं। जैसे कि अगर यहाँ पे सिंगल टू लिखा होता तो ये यूनरी होता, और टू ऑपरेंड लिखे, टू प्लस फोर लिखा है, प्लस को छोड़िए, प्लस को मत देखिए, टू और फोर को देखिए तो ये बाइनरी ऑपरेंड है। ऑपरेटर के बेसिस पे काफी सारे ऑपरेटर रहते हैं, अर्थमेटिक, रिलेशनल, मेंबरशिप, बुलियन, एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। अब दोस्तों सबसे पहले चलते हैं अर्थमेटिक ऑपरेटर पे। यहाँ पे ये कुछ डेटा टाइप और ये सब आ गया है। अर्थमेटिक ऑपरेटर के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। हाँ ठीक है दोस्तों, तो इस टाइप से अर्थमेटिक ऑपरेटर आ गए। अर्थमेटिक ऑपरेशन, अर्थमेटिक ऑपरेटर्स ऐसे ऑपरेटर रहते हैं जो कि बेसिकली अर्थमेटिक ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं, जैसे कि multiplication, subtraction, division, truncating division. Truncating division का मतलब दोस्तों ये रहता है, ये ट्रंकेट कर देता है रिजल्ट को, जैसे कि फर्स्ट पार्ट ही देता है। जैसे मान लीजिए कि अगर मैं यहाँ पे ट्रंकेटिंग डिवीजन का यूज करता हूँ, जैसे कि ये फोर कॉमा में मीन्स फोर डिवाइड टू करता हूँ तो मुझे टू मिल रहा है, टू पॉइंट जीरो मिल रहा है। ध्यान से यहाँ पे देखिए, फोर और टू का मैं जब डिवाइड कर रहा हूँ तो मुझे टू पॉइंट जीरो मिल रहा है, और अगर मैं यहाँ पे ट्रंकेटिंग डिवीजन का यूज करूंगा तो मुझे टू वैल्यू मिलेगी। तो दोस्तों ये ट्रंकेट कर देता है रिजल्ट को, ये पूरी वैल्यू नहीं बताता है, ये सिर्फ ट्रंकेट कर देता है रिजल्ट को। आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, एक्सपोनेंशियल जिसमें हम पावर निकालते हैं, इस टाइप के ऑपरेटर्स रहते हैं अर्थमेटिक ऑपरेटर। सेकेंड ऑपरेटर के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। फर्स्ट ऑपरेटर अर्थमेटिक ऑपरेटर है, सेकेंड रिलेशनल है, थर्ड मेंबरशिप और फोर्थ बुलियन। अब रिलेशनल ऑपरेटर्स जो रहते हैं दोस्तों, रिलेशनल ऑपरेटर्स ऐसे ऑपरेटर रहते हैं जिनको यूज करके हम कंपेयर करते हैं किसी वैल्यूज को, जैसे कि double equals to equals to, not equals to, less than, greater than, less than और इक्वल्स टू, ग्रेटर देन और इक्वल्स टू, इस टाइप से रिलेशनल ऑपरेटर्स रहते हैं। इनको आप बेसिकली यूज करके देख सकते हैं आईडीएलई में। अब दोस्तों बात करते हैं third membership operator. Membership operator दोस्तों दो टाइप के रहते हैं, इन और नॉट इन। अब इन और नॉट इन में दोस्तों क्या होता है, इन और नॉट इन में ये होता है, या तो जो इन मतलब इनका मतलब दोस्तों ये रहता है कि अगर मान लीजिए हमें ग्रुप ऑफ एलिमेंट्स में चेक करना है कि पर्टिकुलर अगर ये इसमें प्रेजेंट है कि नहीं। जैसे मान लीजिए कि मेरे पास एक लिस्ट है, मेरे पास एक लिस्ट है, लिस्ट एक डेटा स्ट्रक्चर है पाइथन का, जैसे आपने अरे पढ़ रखा है उसी टाइप का है। तो मान लीजिए कि ये लिस्ट ली मैंने और लिस्ट वन में मैंने कुछ वैल्यूज दे दी वन कॉमा टू कॉमा थ्री, तो मैं ये लिख देता हूँ और इस टाइप से मैंने लिस्ट बना दी। अब दोस्तों मुझे यहाँ पे देखना है कि लिस्ट में है कि नहीं वैल्यूज, तो मैं लिख देता हूँ फॉर आई इन लिस्ट। अब देख लेते हैं कि लिस्ट में फॉर uh, मान लीजिए कि मुझे लिस्ट में देखना है कि टू इन लिस्ट, अब यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे ये ऐसे नहीं होगा रन दोस्तों, यहाँ पे अगर हमें करना है इसे रन, तो अब यहाँ पे देखते हैं ये इस टाइप से सिंटेक्स एरर है। अब मैं आपको फोर से चला के बताता हूँ कि फॉर टू इन लिस्ट हम देख लेते हैं, और अगर है तो प्रिंट करवा दो ट्रू, नहीं तो प्रिंट करवा दो। अब यहाँ पे सिंटेक्स एरर आ रहा है क्योंकि दोस्तों वो ये नहीं जान पा रहा है कि एक्चुअली में टू है क्या, क्योंकि हम ऐसा बोल सकते हैं कि फॉर लिस्ट वन हम हम देख सकते हैं कि लिस्ट वन इन, अब हम देख सकते हैं कि लिस्ट वन में जैसे मान लीजिए कि मैं यहाँ पे कुछ वैल्यूज दे देता हूँ फॉर, जैसे मैं यहाँ पे लिस्ट की कुछ वैल्यूज दे देता हूँ for one two three in list one, क्योंकि हमने वहाँ पे ऊपर क्या डिफाइन कर रखा है लिस्ट वन, तो अगर है तो प्रिंट कर दो ट्रू। तो दोस्तों यहाँ पे अगर प्रिंट आपको ट्रू लिखना है, मैंने आपको बताया था ट्रू फॉल्स इस टाइप से कीवर्ड रहते हैं, तो अगर जैसे हमें करना है तो अब देख लेते हैं दोस्तों कि यहाँ पे अभी भी ये सिंटेक्स एरर बता रहा है। ये दोस्तों मैं आपको बार बार प्रोग्राम इसलिए चला के बता रहा हूँ क्योंकि आपको यहाँ पे पता चल सके कंसेप्ट कि एक्चुअली में इसके पीछे कंसेप्ट क्या है। अगर मान लीजिए मैं सिंपल वैल्यू दे देता हूँ, जैसे कि ए इज इक्वल्स टू मैं टू दे देता हूँ। अब देखता हूँ कि for two for a in list, for a in list देख लेता हूँ कि अगर लिस्ट में है कि नहीं है ये, तो इस टाइप से तो प्रिंट करवा दूंगा मैं ए। अब दोस्तों आप यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ये अभी भी बता रहा है कि ऑब्जेक्ट इटरेटेबल नहीं है, क्योंकि वो समझ नहीं पा रहा है दोस्तों कि यहाँ पे इस टाइप से लिस्ट में वैल्यू है कि नहीं। तो आपको ये सारी एरर से समझ आई होगी। इससे आपको एक चीज याद रखनी है कि इन जो रहता है वो ये चेक करने के लिए रहता है कि ग्रुप ऑफ एलिमेंट, मतलब पर्टिकुलर कोई लिस्ट है या कोई भी चीज है तो उसमें ग्रुप ऑफ एलिमेंट कितने हैं, और नॉट इन जो रहता है वो उसका रिवर्स रहता है। बुलियन ऑपरेटर जो रहते हैं वो तीन टाइप के रहते हैं। फोर्थ टाइप ऑफ ऑपरेटर है बुलियन ऑपरेटर, एंड और और नॉट. एंड को यूज करके हम कंबाइन करते हैं स्टेटमेंट को। एंड का सिंपल सा लॉजिक है, जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पे मेरे पास एक एक्सप्रेशन है, जैसे मैं आपको एक्सप्रेशन पे ले चलता हूँ और मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि यहाँ पे ए जो है, ए की वैल्यू मैं दे देता हूँ नाइन, बी की वैल्यू मैं दे देता हूँ नाइन, और मान लीजिए मैं एट दे देता हूँ, एट दे देता हूँ। तो इस टाइप से यहाँ पे अगर मुझे चेक करना है कि A is greater than B and B is greater than A, तो देखते हैं क्या वैल्यू प्रिंट करते हैं, फॉल्स। तो दोस्तों अब यहाँ पे आप एंड ऑपरेटर का यूज समझ रहे होंगे, ये किसी भी दो स्टेटमेंट को कंबाइन करने के लिए काम आता है। जैसे ये स्टेटमेंट अलग है, ये स्टेटमेंट अलग है, तो इन दोनों को कंबाइन करने के काम आ रहा है। और नाइन जो है वो बड़ा है एट से, तो नहीं ये ट्रू है, मीन्स ये फॉल्स है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि जब भी एंड ऑपरेटर आए या एंड ऑपरेटर की कोई भी कंडीशन आए, तो सिर्फ आपको यहाँ पे याद रखना है कि अगर एक भी कंडीशन फॉल्स हो गई तो वो सारों को फॉल्स मान लेगा, मीन्स आगे वो चेक ही नहीं करेगा। फर्स्ट कंडीशन अगर फॉल्स तो all is false, so it is called short circuit evolution और लेजी इवोल्यूशन। इसीलिए जो एंड ऑपरेटर रहता है उसको हम शॉर्ट सर्किट इवोल्यूशन भी बोलते हैं। एक कंडीशन फॉल्स हो गई तो सभी फॉल्स, भले ही ये ट्रू है उससे कोई मतलब नहीं हमें। यहाँ पे एक कंडीशन फॉल्स तो सब फॉल्स, अगर दोनों ट्रू तो आंसर ट्रू आएगा, अगर दोनों ट्रू हो गए तो आंसर ट्रू आएगा। और ऑपरेटर देख लेते हैं। और ऑपरेटर का बेसिकली यही कंसेप्ट है कि कंबाइन करने के लिए तो काम आता है, एंड और और दोनों कंबाइन करने के लिए काम आते हैं, पर इसका सिर्फ यही कंडीशन है कि अगर एक भी कंडीशन ट्रू हो जाती है तो सब ट्रू है। जैसे कि मान लीजिए कि मैं यही कंडीशन ले लेता हूँ, सेम यही कंडीशन ले लेता हूँ, और इसके बाद हम देख लेते हैं कि किस टाइप से हमें ये कंडीशन को एग्जीक्यूट करना है। जैसे A B, A is less than B ले लेता हूँ और और मैं ले लेता हूँ B is less than A. अब यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे आ गया है फॉल्स। अब हम यहाँ पे एक चीज़ देखते हैं कि ए क्या लेस है बी से, नाइन जो है वो एट से जो है वो मतलब इस टाइप से आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये वाला आप कंडीशन देखिए, अगर any one of condition true है तो आंसर ट्रू रहेगा। जैसे कि फाइव यहाँ पे जो है वो लेस देन है सिक्स से, तो ये क्या आया, ट्रू आया, और five is equals to greater than equals to equals to five, तो ये भी ट्रू है, तो ये ट्रू हो गई। तो यहाँ पे एक भी कंडीशन ट्रू होती है तो आंसर ट्रू हो जाता है। और मैं आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है। अब दोस्तों नॉट ऑपरेटर का बेसिकली यही यूज रहता है कि यहाँ पे अब मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि मेंबरशिप ऑपरेटर के बारे में जैसे मैंने आपको बताया, तो मैं एक चीज़ आपको और बता देता हूँ कि मान लीजिए मुझे मेंबरशिप ऑपरेटर को चेक करना है कि इनका क्या यूज़ होता है। तो जैसे मैंने एक नंबर लिया फाइव इन, अब मैं चेक करता हूँ कि फाइव क्या लिस्ट में है कि नहीं, तो इस टाइप से हम देख लेते हैं। अब ये देख लेते हैं और ट्रू आ गया, तो यहाँ से इनका काम आपको समझ आ गया होगा। अब यहाँ पे इतनी सारी एरर्स आई, उसके बाद अपने हमको जाके समझ आया है कि यहाँ पे इनका क्या मतलब होता है। जैसे फाइव है तो हम चेक कर रहे हैं कि ये इसमें प्रेजेंट है कि नहीं है, तो अगर प्रेजेंट है तो ट्रू आ गया, नहीं प्रेजेंट होता तो फॉल्स आ जाता।
अब दोस्तों नॉट इन का मतलब ये है कि अगर प्रेजेंट है तो आंसर फॉल्स आएगा, अगर नहीं प्रेजेंट है तो आंसर ट्रू आएगा। अब यहाँ पे ये बुलियन ऑपरेटर जो रहता है, बुलियन ऑपरेटर का थर्ड टाइप, पहला टाइप मैंने आपको बताया एंड, और जो थर्ड टाइप रहता है वो नॉट रहता है। मान लीजिए ट्रू है, मान लीजिए ए की वैल्यू जो है वो नाइन है और बी की वैल्यू जो है वो ज़ीरो है, और मान लीजिए मैंने लिख दिया कि इफ, मैंने लिख दिया कि A C is equals to A greater than B, तो ये कंडीशन क्या आ गई। अब मैंने मान लीजिए मुझे सी की वैल्यू प्रिंट करवाना है तो मैं डायरेक्ट सी लिखूंगा और ये ट्रू आ गई, ये ट्रू है। तो अगर मुझे इसे उल्टा करना है तो मैं नॉट में लिख दूंगा सी और नॉट में सी लिखूंगा तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, रिवर्स कर देता है ये स्टेटमेंट को। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है आउटपुट को। तो अब दोस्तों यहाँ पे हमने अर्थमेटिक पढ़ लिए, रिलेशनल पढ़ लिए और यहाँ पे हमने काफ़ी सारे ऑपरेटर्स देख लिए हैं। अब मैं आपको सिलेक्शन कंट्रोल स्टेटमेंट और ये सब के बारे में बताता हूँ। इटरेटिव कंट्रोल, सिलेक्शन कंट्रोल, इस टाइप से यहाँ पे आपको प्रेसिडेंसी और एसोसिएटिविटी के बारे में भी मुझे बताना है। चलिए मैं अभी ही बता देता हूँ आपको प्रेसिडेंस और एसोसिएटिविटी का मतलब क्या होता है। प्रेसिडेंस और एसोसिएटिविटी का मतलब ये रहता है कि जिस ऑपरेटर की हाईएस्ट प्रायोरिटी रहती है वो पहले एग्जीक्यूट होता है मल्टीपल कंडीशन में। जैसे कि two plus five into four है, तो अब आ, अगर हम बेसिक तरीके से करेंगे तो दोस्तों इसमें क्या होगा कि ये टू प्लस फाइव है तो ये सेवन हो जाएगा, सेवन इंटू फोर, तो इस टाइप से आंसर हमारा ये आना चाहिए, पर ये गलत रहेगा। इस टाइप से हमें नहीं करना है, हमें जो है वो प्रायोरिटी फॉलो करनी पड़ेगी सिंबल्स की। तो सबसे पहले ब्रैकेट्स की प्रायोरिटी रहती है, फिर जो रहती है वो एक्सपोनेंशियल की, फिर यूनरी ऑपरेटर। यूनरी ऑपरेटर के बारे में आपको बताया कि यूनरी क्या होते हैं। इसके बाद multiply, divide, truncating division, modulus, plus minus, greater than और इक्वल्स टू, ये इस टाइप से ये जो रहती है शिफ्ट ऑपरेटर रहते हैं, बिटवाइज और एक्स और लॉजिकल एंड, इस टाइप से इनकी प्रायोरिटी रहती है। तो अब यहाँ पे जो प्रायोरिटी है इसमें, उसमें सबसे बड़ी प्रायोरिटी किसकी है, मल्टीप्लाई की है, क्योंकि प्लस की प्रायोरिटी बाद में होती है। यहाँ पे टेबल से आप देख सकते हैं, इस टेबल को याद रखिएगा, आगे बहुत काम आने वाली है। तो इस टाइप से फाइव इंटू फोर ट्वेंटी हो जाएगा, फिर प्लस चलेगा तो ट्वेंटी प्लस टू ट्वेंटी टू, तो इसका करेक्ट आंसर ट्वेंटी टू है। तो आपको ये ध्यान रखना है। अब दोस्तों हम नीचे पढ़ते हैं और अब हम देख लेते हैं कि किस टाइप से हमारा जो है वो नेक्स्ट है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कुछ अलग चीज, if else statement, if statement, multi way selection, nested if, elif header. अब हम ये पढ़ते हैं कि सिलेक्शन कंट्रोल स्टेटमेंट क्या होते हैं, इटरेटिव कंट्रोल स्टेटमेंट क्या होते हैं, इनका हम क्यों यूज करते हैं। अब दोस्तों इस डायग्राम को आप ध्यान से देखिए और Control Structures क्या होते हैं। Control Structures, कंट्रोल स्ट्रक्चर को हम ये मींस Control structure का बेसिक मतलब यही रहता है कि किस ऑर्डर में हमारा जो प्रोग्राम है वो एग्जीक्यूट हो रहा है। मींस जैसे अगर सिक्वेंशियल हो रहा है, कंट्रोल स्ट्रक्चर तीन टाइप के होते हैं पाइथन में, सिक्वेंशियल, सिलेक्शन, इटरेटिव। सिक्वेंशियल की बात आपको बताऊं तो सिक्वेंशियल मतलब सीक्वेंस फॉलो कर रहा है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ए की वैल्यू नाइन दी, बी की वैल्यू जीरो दी, सी में ऑपरेशन परफॉर्म करा है, ये सिक्वेंशियल है। पर अगर हम किसी और चीज की बात करें जैसे कि सिलेक्शन, सिलेक्शन में हमें ये बताना रहेगा कि ये कंडीशन ट्रू है, ये कंडीशन फॉल्स है। अगर ये कंडीशन चलती है तो ट्रू, नहीं तो ये कंडीशन चलती है तो फॉल्स। तो इस टाइप से if else statement, if if statement, multi way selection, ये सब सिलेक्शन में आते हैं। इटरेटिव में दोस्तों ये रहता है कि अगर मल्टीपल कंडीशन चेक करनी है या ये चेक करनी है कि यहाँ पे हमें बहुत बार वैल्यूज चाहिए, तो उसके लिए हम यूज करते हैं इटरेटिव का, जिसमें वाइल लूप और फॉर लूप आते हैं। तो कंट्रोल स्ट्रक्चर्स के बारे में ध्यान रखिएगा, इस टाइप से होते हैं। फर्स्ट कंट्रोल स्ट्रक्चर है सीक्वेंशियल, सीक्वेंशियल बता चुका हूँ। बढ़ते हैं सिलेक्शन कंट्रोल स्टेटमेंट की तरफ, जो कि तीन टाइप के होते हैं, जिसमें आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ता है, selective part. If else statement, if else statement बहुत ही सिंपल है। जब हमारे पास दो चॉइसेस रहती है और अगर हमको एक चॉइस को चूज करना है कि हाँ ये एक चॉइस ट्रू है तो इस पे ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है, ये एक चॉइस ट्रू है, दूसरी चॉइस फॉल्स है, तो ये इफ एल्स के अंडर आएगा। अगर ये नहीं चला, इफ वाला ब्लॉक नहीं चला तो एल्स चल जाएगा। तो ये याद रखना है। इफ स्टेटमेंट सिर्फ इफ स्टेटमेंट का खाली ये मतलब रहता है दोस्तों कि अगर हमको सिर्फ एक ही कंडीशन चेक करनी है कि हाँ हमें सिर्फ यही कंडीशन चेक करनी है तो वो कंडीशन ट्रू है, तो हम इफ का यूज करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि इफ एल्स का आप देख सकते हैं कि जैसे अगर मैं इफ एल्स की बात करूँ तो if A is equals to B कर दूं और मैं सिर्फ यहाँ पे प्रिंट करवा दूं ए। अब मुझे ए की वैल्यू देखनी है। अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ए की वैल्यू नाइन, बी की वैल्यू जीरो, नाइन बड़ा है जीरो से तो इस टाइप से यहाँ पे नाइन प्रिंट हो जाएगा। अगर यहाँ पे आप ट्रू प्रिंट करते तो ट्रू। अगर मान लीजिए कि मुझे ए की वैल्यू नहीं प्रिंट करनी है, अगर मान लीजिए कि मुझे देखना है कि ए बड़ा है कि नहीं बी से, अगर बड़ा है तो ट्रू प्रिंट कर दो, अगर नहीं बड़ा है तो फॉल्स प्रिंट कर दो। जैसे ये एल्स में आपको एल्स में जाना है और इस टाइप से यहाँ पे प्रिंट करके यहाँ पे आप फॉल्स प्रिंट करवा दीजिए, तो यहाँ पे ट्रू प्रिंट हो जाएगा क्योंकि ये इफ वाला ब्लॉक चल जाएगा। तो इस टाइप से आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों मल्टीवे सिलेक्शन में नेस्टेड इफ आता है। मल्टीवे स्टेटमेंट में तीन टाइप के हैं, if else, if statement. Multiway में दो टाइप के आते हैं, नेस्टेड इफ और एलिफ हेडर। नेस्टेड इफ में दोस्तों ये होता है कि इफ स्टेटमेंट के अंदर अनदर इफ स्टेटमेंट रहता है। अगर ये कंडीशन मान लीजिए एक इफ कंडीशन है वो अगर ट्रू हो जाती है तो फिर नेक्स्ट कंडीशन भी चेक करेंगे तो आंसर ट्रू होता है। अगर हमको एग्जीक्यूट करना है स्टेटमेंट और चेक करनी है मल्टीपल कंडीशन, उसके लिए हम नेस्टेड इफ का यूज कर सकते हैं।
बात करते हैं एलिफ हेडर की। एलिफ हेडर क्या होता है? एलिफ हेडर का दोस्तों ये मतलब रहता है कि मान लीजिए मैंने एक कंडीशन चेक करी इफ और एल्स, अब इफ चेक कर ली, एल्स चेक कर ली, पर मुझे अगर चेक करना है एक कंडीशन तो मैं इफ एल्स का यूज करूंगा, लेकिन अगर मल्टीपल कंडीशन चेक करना है तो मैं एलिफ का यूज करूंगा। एलिफ में दोस्तों ये रहेगा कि मान लीजिए ये नहीं चला ये चलेगा, ये भी नहीं चला ये चलेगा, और अगर ये तीनों दोनों तीनों चारों नहीं चले तो फिर आखिरी में एल्स है। तो इस टाइप से एलिफ का मतलब होता है। एलिफ का मतलब यही होता है एल्स इफ और इफ एलिफ एल्स लैडर। तो इस टाइप से ये पूरी एक सीढ़ी रहती है, ये एक लैडर रहता है। अब दोस्तों हम बढ़ते हैं इटरेटिव कंट्रोल स्टेटमेंट की तरफ और देख लेते हैं। काफी सारे नोट्स में टॉपिक है, आप उन्हें रिफर कर सकते हैं। इटरेटिव में सबसे पहले लूप में आता है वाइल लूप। वाइल लूप का सबसे पहला मतलब यही रहता है, वाइल लूप जिंदगी भर याद रखने के लिए एक ही बात याद रखिएगा कि जब तक आपको कंडीशन ट्रू करवानी है, जब तक कंडीशन ट्रू है तब तक आपका वाइल लूप चलेगा। वाइल लूप का सिंटेक्स बहुत ही सिंपल है, जैसे कि कंडीशन और स्टेटमेंट। तो वाइल लूप में मान लीजिए काउंट की वैल्यू वन है, काउंट नाम का एक वेरिएबल है, उसकी वैल्यू वन है। काउंट ये देख रहा है कि लेस देन और इक्वल्स टू फाइव। जब काउंट लेस देन और इक्वल्स टू फाइव हो जाएगा तो जब तक ये ट्रू रहेगा, जैसे काउंट यहाँ पे वन आया तो वन इज लेस देन और इक्वल्स टू फाइव, इक्वल्स टू तो नहीं है पर लेस देन ट्रू हो रही है कंडीशन, तो काउंट प्रिंट कर दो, काउंट को वन से बढ़ा दो। फिर काउंट यहाँ पे गया तो यहाँ पे टू आ गया, टू आने के बाद वापस ट्रू, तो इस टाइप से ये पूरी कंडीशन चलती रहेगी। तो दोस्तों जब तक वाइल लूप तभी चलता है, वाइल लूप का हम तब जब यूज कर सकते हैं जब हमें एस और एस कंडीशन को ट्रू करवाना हो। अब नेक्स्ट हम चलते हैं फॉर लूप पे, और फॉर लूप में हम देख लेते हैं कि एक्चुअली में फॉर लूप क्या है। फॉर लूप का यूज करके इटरेटिव कंट्रोल स्टेटमेंट दोस्तों दो टाइप के होते हैं, एक फॉर लूप होता है और कंट्रोल स्ट्रक्चर दो टाइप के होते हैं, एक फॉर लूप होता है और एक वाइल लूप होता है। तो वाइल लूप बता दिया है। फॉर लूप का मतलब ये रहता है कि अगर हमें रिपीट करवाना हो सीक्वेंस में। अब सीक्वेंस का क्या मतलब है, जैसे कि सीक्वेंस में दोस्तों मैंने आपको डेटा स्ट्रक्चर्स के बारे में बताया पाइथन के, अभी आगे भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो लिस्ट, टपल, डिक्शनरी, सेट, इस टाइप से डेटा स्ट्रक्चर्स होते हैं पाइथन के। तो मान लीजिए कि जैसे मान लीजिए मैंने एक वाइल कंडीशन लिखी, मैंने ए की वैल्यू ले ली नाइन और मैंने यहाँ पे लिख दिया कि while while a is less than और इक्वल्स टू नाइन, तो मुझे क्या करना है दोस्तों कि मुझे प्रिंट करवाना है ए, और सिर्फ मेरा ए एक बार प्रिंट होगा और ए में मैं कर दूंगा ए प्लस वन। अब दोस्तों देखते हैं वैल्यू किस टाइप से आ रही। अब दोस्तों आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे जो वैल्यू है वो मैंने यहाँ पे डायरेक्ट प्रिंट करवा दी है, ए को ए से बढ़ाया नहीं है। तो ये वाइल लूप जब तक कंडीशन ट्रू होगी तब तक ये फॉल्स करेगा, क्योंकि यहाँ पे जैसे ही ए की वैल्यू क्या मैंने यहाँ पे प्रिंट करवा दी, नाइन करवा दी, तो इसमें क्या चली गई वैल्यू, उठ के ही नहीं आई दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे नाइन चला गया तो नाइन प्लस वन टेन हो गया, ये कंडीशन फॉल्स हो गई, उसने बाहर फेंक दिया।
अब अगर मान लीजिए मैं यहाँ पे फॉर लूप का यूज़ करता, जैसे कि मैंने ए की वैल्यू मेरे पास नाइन है, जैसे हम चेक कर लेते हैं ए की वैल्यू हमारे पास क्या है अभी, टेन है हमारे पास अभी दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे वैल्यू चेंज हो चुकी है, वैल्यू नहीं असाइन हो गई है, तो हम इसे अभी ठीक है हम टेन ही रहने देते हैं। मान लीजिए मैंने चेक करा कि for a is greater than twelve, ठीक है दोस्तों, मैंने ये चेक कर लिया, तो ये सिंटेक्स एरर है। इस टाइप से कभी भी फॉर लूप एग्जीक्यूट नहीं होता है, क्योंकि फॉर लूप का एक जो रहता है सिंटेक्स रहता है। फॉर का सिंटेक्स मैं आपको बताऊं तो for variable in sequence, for ऐसे ही चेक होता है दोस्तों कि फॉर अगर मान लीजिए वेरिएबल इन, यहाँ पे कीवर्ड है, इस टाइप से इसका सिंटेक्स रहता है कि मान लीजिए मुझे एक नंबर चेक करना है कि फाइव जो है वो इस लिस्ट में प्रेजेंट है कि नहीं, जैसे टू थ्री सिक्स फाइव इसमें प्रेजेंट है कि नहीं, तो यहाँ पे सिंटेक्स एरर आ गया क्योंकि दोस्तों यहाँ पे मैंने एक गलती कर दी, यहाँ पे मैंने इन्वर्टेड कॉमा नहीं, मीन्स यहाँ पे मैंने सेमी कॉलन नहीं लगाया, इसके सिंटेक्स है, तो यहाँ पे प्रिंट कर दीजिए यस, यहाँ पे प्रिंट कर दीजिए यस अगर है तो, नहीं तो, तो दोस्तों यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, अब वो यहाँ पे आपको फाइव को नहीं समझ पा रहा है कि एक्चुअली में फाइव चीज़ है क्या, क्योंकि अगर हम डायरेक्ट लिखते तो वो नहीं समझ पाता। तो यहाँ पे अगर हम वैल्यू दे देंगे कि आई की वैल्यू जो है वो फाइव है, यहाँ पे मैं आई नाम का एक वेरिएबल ले लेता हूँ और दे देता हूँ, और मैं लिख देता हूँ कि for i in for i in one comma five. अब दोस्तों for i in one comma five में ऐसा दे देता हूँ और मैं लिख देता हूँ कि प्रिंट आई। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे एक्चुअली ये वैल्यूज प्रिंट हो चुकी है। तो आप यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, आई की वैल्यू क्या है दोस्तों, फाइव है। For i in one comma five, तो आई वो बोल रहा है कि क्या आई वन कॉमा फाइव में है, तो दोस्तों वो इस टाइप से है, तो प्रिंट करना है आई की वैल्यू। तो फॉर लूप का सीधा सा कंसेप्ट है कि जब भी कोई वेरिएबल हमें अगर सीक्वेंस से इटरेट करवाना है, सीक्वेंस का जनरली मतलब यह रहता है लिस्ट टपल डिक्शनरी सेट। तो दोस्तों अगर हमें अप्लाई करवाना है फॉर लूप को या हमें इटरेट करवाना है, उसी के अंदर काफ़ी सारी मल्टीपल सीक्वेंस में चलाना है, तो हम फॉर लूप का यूज करते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रूट्स की वैल्यू है एप्पल और बनाना। अब हमें ये देखना है कि फॉर एक्स मतलब एक्स मतलब एक कोई वेरिएबल है वो फ्रूट्स में है कि नहीं है, और प्रिंट करवा देना है एक्स। तो जो भी वैल्यूज रहेगी फ्रूट्स की, एप्पल और बनाना, वो सब आ जाएगी यहाँ पे इसमें, मीन्स एप्पल बनाना चेरी, यहाँ पे एक वैल्यू और रहेगी चेरी। तो इस टाइप से आपको याद रखना है। अब दोस्तों देख लेते हैं कि यहाँ पे जो एक फंक्शन होता है वो फंक्शन का नाम है दोस्तों लूप ब्रेक स्टेटमेंट के बारे में मैं आपको बता दूं। लूप भी दोस्तों फॉर लूप में एक नेस्टेड लूप भी रहता है। नेस्टेड लूप का मतलब ये रहता है कि लूप के अंदर एक लूप, मान लीजिए ये एक फर्स्ट लूप है और ये एक इनर लूप है, तो ये इस टाइप से कंडीशन चलती है। पास स्टेटमेंट लूप ब्रेक में दो स्टेटमेंट रहते हैं, एक ब्रेक रहता है, एक कंटिन्यू रहता है, एक पास स्टेटमेंट रहता है।
ब्रेक से दोस्तों ये रहता है कि हम सिर्फ ब्रेक कर देते हैं, अगर हमें मल्टीपल कंडीशन हम चला रहे हैं तो हमें अगर किसी स्टेटमेंट को रोकना है तो उसके लिए हम ब्रेक का यूज़ कर सकते हैं। अगर हमें उस कंडीशन को कंटिन्यू चलाना है तो कंटिन्यू का यूज़ कर सकते हैं। और पास स्टेटमेंट का दोस्तों ये मतलब रहता है कि अगर मान लीजिए हमें कुछ भी नहीं देना है, जैसे कि मान लीजिए अभी मैंने एक कंडीशन लिखी कि फॉर आई इन वन कॉमा फाइव और हमें एरर नहीं चाहिए इसमें, तो मैं डायरेक्ट पास लिख दूंगा। ये पास हो गया, कुछ एरर ही नहीं देगा वो दोस्तों, क्योंकि हमने यहाँ पे पास का यूज़ कर लिया है। तो इससे एरर भी रिड्यूस हो जाती है और किसी रीज़न से हमने कुछ नहीं एग्जीक्यूट करा है तो हमें एरर नहीं चाहिए तो हम पास लिख सकते हैं। बाकी जो लूप कंट्रोल्स रहते हैं उसमें दो टाइप की चीज़ें रहती है, कंटिन्यू और ब्रेक, वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। अब एक फंक्शन आता है जिसका नाम है रेंज फंक्शन। फंक्शन के बारे में दोस्तों हम आगे भी डिस्कस करेंगे, पर फंक्शन का मेनली यही काम रहता है कि ब्लॉक ऑफ कोड रहता है जिससे हमारे जो ऑपरेशंस या ऑपरेशंस रहते हैं वो परफॉर्म होते हैं। अब सबसे बड़ी बात दोस्तों ये रहती है रेंज फंक्शन की कि रेंज फंक्शन क्या रहता है कि अगर हमें लूप करवाना है स्पेसिफाई या सेट ऑफ कोड में स्पेसिफाई नंबर ऑफ टाइम, तो हम रेंज फंक्शन का यूज़ करते हैं। जैसे कि रेंज फंक्शन मैं आपको यहाँ पे यूज़ करके बताता हूँ। यहाँ पे मान लीजिए कि मुझे रेंज फंक्शन का यूज़ करना है, मुझे देखना है कि फॉर एक्स कोई वेरिएबल है वो रेंज में है कि नहीं है। तो यहाँ पे मैंने रेंज में लिख दिया सिक्स और अब यहाँ पे रेंज चालू हो जाएगा। और मैं यहाँ पे अगर प्रिंट करता हूँ एक्स की वैल्यू तो यहाँ पे देख सकते हैं कि zero one two three four five, तो यहाँ पे जो भी वेरिएबल दे रहे हैं वो इस रेंज में जाएगा। तो रेंज का यही काम है कि आखिरी वाले नंबर जो रहता है जहां तक हमें चलानी, इंडेक्स जीरो से स्टार्ट होती है और पर्टिकुलर उस टाइप तक चलता है, मतलब जीरो से स्टार्ट होता है और इंक्रीमेंट होता है डिफॉल्ट एक से, मतलब एक से इंक्रीमेंट होता है, जैसे कि जीरो के बाद वन टू थ्री और एंड हो जाता है उस नंबर पे, मींस स्पेसिफाइड नंबर पे, जैसे कि zero one two three four five और हमें सिक्स तक रेंज प्रिंट करवानी थी तो वो जीरो टू फाइव ही वैल्यू लाएगा, क्योंकि इसमें जीरो इंक्लूड रहेगा जहां से स्टार्ट हो रहा है और आखिरी वाला जो नंबर है वो एक्सक्लूड रहेगा। तो आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा। एक और रहता है दोस्तों कि रेंज फंक्शन जो रहता है वो डिफॉल्ट करता है इंक्रीमेंट सीक्वेंस बाय वन। जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पे एक रेंज फंक्शन चलाता हूँ कि for x in range two comma means one comma six कर लेते हैं हम, और उसके बाद दोस्तों हम बढ़ते हैं कि हमें प्रिंट करवाना है एक्स। तो इसका सिंपल सा कंसेप्ट है, याद रखना, one two three four five तक वैल्यू चलेगी, सिक्स का एक्सक्लूड हो जाएगा, one two three four five इस टाइप से वैल्यू आ गई है, वन से स्टार्ट हुई है चालू। अब मान लीजिए मैं ऐसा करता हूँ कि फॉर एक्स इन रेंज, या मैं ऐसा कर सकता हूँ कि फॉर, अब ये दोस्तों यहाँ पे आप ध्यान से देख रहे होंगे कि ये एक से इंक्रीमेंट हो रहा है, जैसे एक के बाद दो, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच। अगर मान लीजिए मुझे एक से इंक्रीमेंट नहीं करना है, मुझे एक से ज़्यादा इंक्रीमेंट करना है, जैसे मुझे छः तक वैल्यू चाहिए और दो नंबर को मैं छोड़ के वैल्यूज़ लेना चाहता हूँ, तो मैं प्रिंट कर दूंगा एक्स। तो अब यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा कि यहाँ पे क्या चेंजेस होते हैं। वन थ्री फाइव, वन के बाद उनने एक के बाद एक वैल्यू छोड़ दी। जैसे कि मुझे टू का जो है वो इंक्रीमेंट चाहिए, क्योंकि बाय डिफॉल्ट इंक्रीमेंट वन होता है। अब मुझे टू का चाहिए तो वन के बाद वैल्यू का आई, टू छूट गया, वन छूट गया, थ्री आई, थ्री छूट गया, फोर छूट गया, फाइव आई, और उसके बाद तो कोई वैल्यू नहीं है। तो इस टाइप से दोस्तों रेंज फंक्शन का काम रहता है, याद रखिएगा, बहुत आगे आगे काम आने वाला है। लूप कंट्रोल मैंने आपको बताया कि अगर आपको लूप को स्किप करना है और एग्जीक्यूट करना है अदर स्टेटमेंट को, तो उसके लिए लूप कंट्रोल काम आते हैं। दो टाइप के होते हैं, एक ब्रेक स्टेटमेंट रहता है और एक कंटिन्यू रहता है। ब्रेक का मतलब यही रहता है कि वो स्टॉप कर देता है एग्जीक्यूशन, भले ही कंडीशन ट्रू हो। और कंटिन्यू में यह रहता है कि वो कंटिन्यू करता है स्टेटमेंट को जब भी हमें करंट इटरेशन को स्टॉप करना रहता है या कंटिन्यू करना है नेक्स्ट के साथ। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़, यहाँ पे इस टाइप से क्या है दोस्तों, अच्छा है दोस्तों ये फंक्शन है। अब दोस्तों मैं इस टाइप से इसे कर लेता हूँ, रोटेट कर लेता हूँ ये। तो दोस्तों अब मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि ये फंक्शन का पार्ट है। तो फंक्शन के बारे में आपको बताऊँ तो जो फंक्शन है दोस्तों, फंक्शन क्या है, एक ब्लॉक ऑफ कोड है। मीन्स यहाँ पे दोस्तों ये सब पेज रोटेट हो गए हैं। एक मिनट दोस्तों इन्हें सही कर लेते हैं और फिर देख लेते हैं कि किस टाइप से जो फंक्शन है वो काम आने वाला है हमें आगे। तो दोस्तों अब जो फंक्शन है, मीन्स जो एक्चुअली में फंक्शन का यूज़ है। अब एक मिनट दोस्तों मैं यहाँ पे आपको वापस से पीडीएफ ओपन कर लेता हूँ, क्योंकि पीडीएफ में दोस्तों कुछ दिक्कत आ रही है। वो पूरे मीन्स पूरा वो हो चुका है पाइथन, पाइथन के नोट्स। तो दोस्तों इस टाइप से यहाँ पे ये जो पाइथन, एक मिनट दोस्तों मैं इस पीडीएफ को वापस से ओपन कर लेता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे पाइथन के एग्ज़ाम नोट्स, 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 ठीक है दोस्तों यहाँ पे हम इस पीडीएफ को क्लोज करके इस पीडीएफ पे चलते हैं, क्योंकि रोटेशन के कारण कुछ दिक्कत आ गई थी। तो दोस्तों अब मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ। अब हम फंक्शन टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं। फंक्शन टॉपिक का मतलब, फंक्शन का मतलब यही रहता है दोस्तों कि अगर ब्लॉक ऑफ कोड है तो अगर आ, आप ब्लॉक ऑफ कोड रहता है जिससे कि आप स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करते हैं, उनको हम फंक्शन बोलते हैं। फंक्शन हमें काफ़ी चीज़ों में काम आता है, क्योंकि अगर हमें बहुत सारा कोड नहीं लिखना है, हमें कुछ पर्टिकुलर चीज़ों को ही मेंशन करवाना है, तो उसके लिए हम फंक्शन का यूज़ कर सकते हैं। फंक्शन काफ़ी अच्छी चीज़ है, हम देख लेते हैं कि एक्चुअली में फंक्शन क्या है। तो दोस्तों ये इस टाइप से कुछ एरर नहीं दे दे वापस, इसलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ दूसरी टैब में, पर उसके पहले मैं इसे रोटेट कर लेता हूँ एक बार कि किस टाइप से रोटेट हो रहा है। तो दोस्तों जो फंक्शन है वो ब्लॉक ऑफ कोड है, जिससे कि आपका जो फंक्शन है फंक्शन है दोस्तों वो ब्लॉक ऑफ कोड है जो तभी रन होता है जब हम उसको कॉल करते हैं। जब भी हम उसमें डेटा पास करते हैं उसको हम पैरामीटर्स बोलते हैं फंक्शन में। फंक्शन हमको रिटर्न करता है डेटा एज अ रिजल्ट। आपको कोई भी फंक्शन बनाना है तो उसके लिए आपको डेफ कीवर्ड का यूज करना पड़ेगा। डेफ नाम का एक कीवर्ड होता है, डी ई एफ, उसके आगे आपको फंक्शन का नाम लिखना है और फिर फंक्शन में आप जो भी ऑपरेशन जो है वो परफॉर्म करवाना चाहते हैं। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि किस टाइप से यहाँ पे जो फंक्शन के ऑपरेशंस है वो परफॉर्म होते हैं। तो दोस्तों फंक्शन जो रहता है वो बेसिकली यही रहता है कि आप जब उसे कॉल करते हैं मीन्स तब वो रन हो जाता है। पर फंक्शन के लिए हमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को जानना बहुत ही ज़रूरी है, जैसे कि फंक्शन ब्लॉक ऑफ कोड है तो कब रन हो रहा है, जब हम उसे कॉल कर रहे हैं। फंक्शन रिटर्न करता है डेटा एज अ रिजल्ट, आपको बता दिया। फंक्शन को कैसे कॉल करना है, अब मैं आपको एक फंक्शन बना के बताता हूँ फटाफट से। जैसे कि फंक्शन को बनाने के लिए डेफ करना पड़ता है और मान लीजिए कि मैंने लोकेश नाम का एक फंक्शन बना दिया है, इस टाइप से ये फंक्शन का नाम है और यहाँ पे मैं कुछ भी अंदर जो है वो आर्ग्यूमेंट्स या पैरामीटर पास करवाता हूँ या मुझे प्रिंट करवाना है सिंपली ट्रू, ये एक स्ट्रिंग हो जाएगी तो मुझे सिंपली प्रिंट करवाना है। अब मैं यहाँ पे लोकेश लिखूंगा और यहाँ पे तो इस टाइप से जब भी हमें ये जो फंक्शन है, अब यहाँ पे आप देख रहे हैं तो यहाँ पे हमने ये फंक्शन का पूरा जो है वर्क है वो लिख रखा है। अब हमें फंक्शन को रन करवाना है तो यहाँ पे बस हमें फंक्शन का नाम लिखना है और जो है ये मीन्स जो है ब्रैकेट्स लगाने। तो इस टाइप से जो रहती है फंक्शन कॉलिंग रहती है, फंक्शन को बुलाते हैं, फंक्शन के अंदर जो भी वैल्यू रहती है वो एज इट इज यहाँ पे प्रिंट हो जाती है। तो ये फंक्शन को बुलाने का तरीका रहता है। अब आर्ग्यूमेंट्स का मतलब क्या होता है दोस्तों कि यहाँ पे जो भी हम इंफॉर्मेशन पास कर रहे हैं फंक्शन में उसको हम आर्ग्यूमेंट बोल रहे हैं। फंक्शन में हम जो भी इंफॉर्मेशन पास कर रहे हैं आर्ग्यूमेंट बोल रहे हैं और आर्ग्यूमेंट स्पेसिफाइड होते हैं after function name inside parenthesis. ये जो पैरेंथेसिस है इसके अंदर ये जो है दोस्तों ये क्या है, आर्ग्यूमेंट्स है। और हम जो भी है पैरेंथेसिस में हम जितने चाहे यहाँ पे आर्ग्यूमेंट जोड़ सकते हैं, पर हम इंफॉर्मेशन यहाँ पे पास कर रहे हैं। इसी के साथ साथ अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस टाइप से फंक्शन है। फंक्शन में आपको दो चीज़ें समझना बहुत ही ज़रूरी है कि ये इस फंक्शन में आपको दो चीज़ें बहुत ही समझना ज़रूरी है, जैसे कि ये फंक्शन को हम कॉल कर रहे हैं और फंक्शन की जो पूरी फंक्शनिंग है, मतलब जो पूरा वर्क है उसको हमने समझ लिया कि कैसे आर्ग्यूमेंट जा रहे हैं। हम जो भी डेटा पास करते हैं फंक्शन में उसको हम पैरामीटर्स बोलते हैं और आर्ग्यूमेंट्स जो कि सेपरेटेड रहते हैं पैरेंथेसिस में। अब बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। सबसे पहले तो मैं आपको पाइथन के कुछ डेटा टाइप्स के बारे में बताना भूल गया हूँ, ऊपर रह गए हैं डेटा टाइप्स। तो ये हमने इफ एल्स स्टेटमेंट पढ़ा था, उसके पहले डेटा टाइप्स आता है। तो दोस्तों डेटा टाइप्स जनरली यही होते हैं कि डेटा टाइप जो रहते हैं वो एक्चुअली क्लासेस और वेरिएबल रहते हैं।
मतलब क्लास और वेरिएबल रहते हैं object of classes, means data type class रहती है और वेरिएबल जो रहते हैं ऑब्जेक्ट रहते हैं। क्योंकि पाइथन में हर चीज़ जो रहती है वो इस टाइप से बोली जाती है कि पाइथन में हर चीज़ जो रहती है वो एक डेटा टाइप के रूप में रहती है, डेटा रहता है। तो जो वेरिएबल रहता है वो स्टोर करता है डेटा डिफरेंट टाइप के और डिफरेंट टाइप डिफरेंट चीज़ें कर सकती है। तो बिल्ट इन डेटा टाइप है कुछ यहाँ पे पाइथन के, या जो डेटा स्ट्रक्चर है जैसे कि नंबर हो गया, स्ट्रिंग हो गया, list, dictionary, tuple, sets, other सारे बहुत सारे डेटा टाइप है। तो इस टाइप से दोस्तों डेटा टाइप है। डेटा टाइप की सिंपली दोस्तों यही है, पाइथन में डेटा जो रहता है वो ऑब्जेक्ट के फॉर्म में रहता है, आइदर वो बिल्ट इन ऑब्जेक्ट हो या ऑब्जेक्ट हम पाइथन से बना रहे हो। अब बिल्ट इन टाइप का दोस्तों मतलब क्या होता है? बिल्ट इन टाइप का दोस्तों मतलब ये रहता है कि प्रोग्राम इजी से लिख सकते हैं हम, एक्सटेंशन का कंपोनेंट रहता है। और दोस्तों सॉरी मैं आपको एक बात गलत बोल गया कि पाइथन में जो भी चीज़ रहती है वो everything we process in Python is a kind of object, is not a type of data type और डेटा। पाइथन में जो भी चीज़ रहती है प्रोसेस करते हैं वो एक ऑब्जेक्ट का टाइप रहती है या is a kind of object. अब दोस्तों हम बढ़ते हैं फंक्शन के बाद अगली चीज़ पे जो कि स्ट्रिंग हो सकती है या लिस्ट, टपल, डिक्शनरी, सेट। क्योंकि ये टॉपिक दोस्तों थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है पर आप इनको आसानी से पढ़ सकते हैं। मैं और इसे बता देता हूँ दोस्तों, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी इसकी वजह से। बाकी लिस्ट, टपल, डिक्शनरी, सेट हमें समझना बहुत ही ज़रूरी है। फंक्शन की एक चीज़ फटाफट से बता देता हूँ, ये फंक्शन है डिफ नाम का, डेफ से हम कीवर्ड, डेफ कीवर्ड से हम इसे स्टार्ट कर रहे हैं जब भी हमें कोई फंक्शन बनाना होता है। ये फंक्शन का नाम है, इसके अंदर जो भी चीज़ दे रहे हैं ये पैरामीटर है और यहाँ पे ये आर्ग्यूमेंट है, याद रखिएगा। पैरेंथेसिस के अंदर जो भी रहेगा वो आर्ग्यूमेंट रहेगा, ये फंक्शन कॉल में जो भी रहेगा आर्ग्यूमेंट या हम इंफॉर्मेशन पास कर रहे हैं और ये पैरामीटर है और ये फंक्शन की डेफिनेशन है। मतलब मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ तो ये पूरी फंक्शन की डेफिनेशन हो गई और यहाँ पे फंक्शन कॉलिंग हो रही है। तो इस टाइप से आपको ध्यान रखना है। बाय डिफॉल्ट इस टाइप से ये दोस्तों इतने काम की चीज़ नहीं है। और दोस्तों एक रैंडम नंबर जनरेटर का भी मॉड्यूल होता है पाइथन में, जिससे कि हमें अगर रैंडम नंबर जनरेट करना है तो हम रैंडम मॉड्यूल की यूज़ की तरफ से इंपोर्ट करना है हमको सबसे पहले रैंडम को, और रैंडम को इंपोर्ट करके हम जो है मॉड्यूल्स को पूरा एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अब दोस्तों बढ़ते हैं पाइथन के डेटा स्ट्रक्चर्स की तरफ, जो कि है list, tuple, dictionary, set. List क्या होता है? लिस्ट रहता है group of different type of element, जैसा आपने सी प्लस प्लस में और सी में या जावा में एरे पढ़ रखा होगा उस टाइप से यहाँ पे लिस्ट रहती है। लिस्ट की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स रहती है। सबसे पहले लिस्ट को कैसे डिफाइन करते हैं मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि लिस्ट को डिफाइन करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आप जैसे लिस्ट या मान लीजिए आप यहाँ पे लोकेश लिख लेते हैं, लोकेश नाम की एक लिस्ट है, और आप जब भी स्क्वायर ब्रैकेट का यूज़ करते हैं और इसके अंदर जो भी वैल्यू देते हैं वो लिस्ट कहलाती है। अगर आप टाइप देखेंगे लोकेश का तो आपको यहाँ पे मालूम चल जाएगा कि ये जो है क्लास है, ये लिस्ट है। तो दोस्तों इस टाइप से ये जो रहती है लिस्ट रहती है। अब हम देख लेते हैं कि लिस्ट के कुछ प्रॉपर्टीज क्या रहती है। लिस्ट की कुछ कैरेक्टरिस्टिक रहती है, वो ये रहती है कि म्यूटेबल। अब ये म्यूटेबल का मतलब क्या होता है? म्यूटेबल का मतलब ये होता है दोस्तों कि हम लिस्ट को चेंज कर सकते हैं। अगर हमें मान लीजिए लिस्ट की वैल्यू को रिप्लेस करना है या ऐड करना है तो लिस्ट म्यूटेबल रहता है, हम उसे आगे भी चेंज कर सकते हैं। लिस्ट लीनियर डेटा स्ट्रक्चर होती है, मिक्स टाइप ऑफ एलिमेंट्स रहते हैं, वेरिएबल लेंथ की रहती है। लिस्ट की कुछ list, tuple, set, dictionary, important point, चार पॉइंट याद रखिएगा। लिस्ट ऐसा कलेक्शन रहता है जो कि ऑर्डर्ड रहता है और चेंजेबल रहता है, चेंज कर सकते हैं, डुप्लीकेट मेंबर भी आ सकते हैं। टपल ऐसा रहता है जो कि ऑर्डर्ड रहता है और अनचेंजेबल रहता है, मतलब टपल इम्यूटेबल रहता है। सेट जो रहता है वो अनऑर्डर्ड रहता है, अनइंडेक्स्ड रहता है और उसमें भी कोई डुप्लीकेट मेंबर नहीं आते हैं। डिक्शनरी एक ऐसा कलेक्शन है जो कि चेंजेबल तो है लिस्ट की तरह, पर अनऑर्डर्ड है और इंडेक्स है, नो डुप्लीकेट मेंबर। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि इस टाइप से लिस्ट है। लिस्ट में अगर आपको किसी भी एलिमेंट को एक्सेस करना है तो आप कुछ नहीं करेंगे, लिस्ट को उसके इंडेक्स नंबर से पहचान लेंगे। जैसे कि ये स्टूडेंट है तो इसका इंडेक्स नंबर जीरो है, इसका वन है, इसका टू है। तो आपको प्रिंट करना है बस लिस्ट का नाम और इंडेक्स टाइप करना है और आप यहाँ पे एक्सेस कर जाएंगे। फिर इस टाइप से कुछ फंक्शंस है या कुछ मेथड्स है लिस्ट की, जैसे कि रिमूव हो गई, काउंट हो गई, एक्सटेंड हो गई, पॉप हो गई। इन सभी को आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट मेथड्स है लिस्ट की। लिस्ट की मेथड्स आपको खुद पढ़नी पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि वहाँ पे जितने भी क्विज क्वेश्चन है वो मैं ऑलरेडी लिस्ट के बता चुका हूँ, तो इन्हें भी आप रिफर कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। अब दोस्तों नीचे देख लेते हैं कि और कितने सारे टॉपिक्स बच गए हैं। ये इस टाइप से आप इन्हें नोट्स से रिफर कर सकते हैं दोस्तों। ये अब दोस्तों मैं आपको स्ट्रिंग के बारे में बताऊं तो जनरली स्ट्रिंग क्या होता है, स्ट्रिंग सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर होता है जिसको यूज करके हम स्टोर करते हैं और रिप्रेजेंट करते हैं टेक्स्ट बेस्ड इंफॉर्मेशन। एसटीआर का यूज भी हम इसीलिए करते हैं, एसटीआर का मतलब स्ट्रिंग ही होता है। स्ट्रिंग में मैं आपको दो चीजें बताना चाहता हूं कि मान लीजिए मैंने a is equals to Lokesh लिखा सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में और a is equals to double inverted comma में लोकेश ही लिखा, तो भी मेरी जो वैल्यू रहेगी दोस्तों वो सेम रहेगी, क्योंकि सिंगल और डबल इन्वर्टेड कॉमा स्ट्रिंग में सेम ट्रीट होता है। अब दोस्तों हम बढ़ लेते हैं, ये स्लाइसेस है, इनके बारे में हम देख लेंगे आने वाले क्विज में। इस टाइप से यहाँ पे स्ट्रिंग की कुछ मेथड्स है, इनको आपको पढ़ लेना है, ये आपको नोट्स में पूरा अच्छी तरीके से मिलने वाला है। और दोस्तों ये Dictionaries है, डिक्शनरी, टपल और सेट, ये दोस्तों आप देख लीजिएगा क्योंकि मैंने इनके बारे में इतना ये नोट्स जो है वो नोट्स में आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। जैसे अगर आप टपल की बात करेंगे तो टपल को अगर हमें बनाना है तो टपल को हम ये राउंड ब्रैकेट से बनाते हैं और जिस टाइप से ही बनाते हैं, बस टपल का एक ही चीज़ रहती है कि वो अनचेंजेबल रहता है। टपल के आप मेथड्स भी पढ़ सकते हैं। सेट्स के बारे में बताऊं तो सेट्स को यूज़ करके हम स्टोर करते हैं मल्टीपल आइटम सिंगल वेरिएबल में। सेट को बनाने के लिए हमें करली ब्रैकेट्स का यूज़ करना पड़ता है, ये अनऑर्डर्ड और अनइंडेक्स्ड रहते हैं।
डिक्शनरी की बात करूँ तो डिक्शनरी आइटम स्टोर्ड होते हैं की वैल्यू पेयर में, मींस एक की रहेगी और उससे रिलेटेड वैल्यू रहेगी। तो दोस्तों ये भी आप इसमें से देख लीजिएगा, काफ़ी सारी मेथड्स हैं इसमें। तो दोस्तों डिक्शनरी के बारे में इस टाइप से आप डिक्शनरी को, डिक्शनरी की प्रॉपर्टीज़ और ये सब पढ़ सकते हैं। जैसे कि अगर आपको डिक्शनरी बनाना है तो डिक्शनरी बनाने का बहुत ही सिंपल तरीका है दोस्तों कि किस टाइप से ये जो डिक्शनरी रहेगी डी, उसमें आपने करली ब्रेसेस मीन्स आपने करली ब्रैकेट दिए, लोकेश लिखा और उसकी वैल्यू नाइन दे दी। उसके बाद दोस्तों आपने कॉमा लगाया और उसके बाद दोस्तों जैसे कि यहाँ पे डिक्शनरी है, अब डिक्शनरी में आपको कभी भी बताने के लिए ऐसे आप खाली नहीं लिख सकते हैं इसे, नहीं तो इससे एरर आ सकती है दोस्तों। जैसे आपको एक पर्टिकुलर बताने के लिए बताना पड़ेगा कि किस टाइप से आपकी कौन सी ये वैल्यू है। तो दोस्तों जैसे कि अब मैं आपको यहाँ पे ही बता देता हूँ कि किस टाइप से इसकी वैल्यू है। जैसे स्पैम लिखा है तो स्पैम एक पर्टिकुलर वेरिएबल है, उसके अंदर मीन्स डी वेरिएबल है और स्पैम की जो वैल्यू है वो थ्री है और लोकेश की वैल्यू जो है वो वन है। तो इस टाइप से जो डिक्शनरी रहती है वो डिफाइन होती है कि ये की है और एक वैल्यू है। तो की वैल्यू पेयर के टर्म्स में आप इनकी प्रॉपर्टीज पढ़िए, आपको नोट्स में मिल जाएगी। वीडियो लंबी हो रही है दोस्तों, इसलिए मैं आपको जल्दी से जल्दी यहाँ बताने की कोशिश कर रहा हूँ। पर ये जो है मीन्स ये जितने भी टॉपिक्स हैं स्ट्रिंग से रिलेटेड, आप इन्हें नोट्स से रिफर कर सकते हैं। पाइथन आप इसमें से पूरा देख सकते हैं, आपको नोट्स में से सारी चीज़ें मिल जाएगी। इसी के साथ साथ जो एडवांस टॉपिक है जैसे कि स्लाइसिंग और दोस्तों ये एक्सटेंडेड।